हेलो एवरीवन, इस वीडियो में हम सीखेंगे एक user login and registration system को बनाना। यहाँ पर हम देखेंगे कि एक website में किस तरीके से login और registration फंक्शनैलिटी को इम्प्लीमेंट किया जाता है। यहाँ पे हमारे पास एक registration form है और एक login form है। तो यहाँ पे आपको हम रजिस्टर करा के दिखाते हैं। तो सबसे पहले हम देंगे फुल नेम, इसके बाद हम देंगे यूज़र नेम। यूज़र नेम हमारा असल में यूनिक होना चाहिए, ठीक है। एक यूज़र नेम के कई लोग नहीं हो सकते, जैसा कि इंस्टाग्राम वगैरह पे आप देखते होंगे। और यही सेम कंसेप्ट ईमेल पे अप्लाई होता है कि एक ईमेल को आप बार-बार रजिस्टर नहीं कर सकते, ठीक है। इसके बाद हम देंगे पासवर्ड। पासवर्ड को हम इनक्रिप्ट करा के स्टोर कराएंगे और यहाँ पर हम फिर रजिस्टर बटन पे क्लिक करेंगे। तो देखिए एक अलर्ट देखने को मिल रही है, registration सक्सेसफुल। इसका मतलब ये है कि एक नया यूज़र रजिस्टर हो चुका है। अब हम चलते हैं अपने डेटाबेस में और इसको रिफ्रेश करते हैं। तो देखिए यहाँ पे एक नई रो मिल रही है, ठीक है, जिसमें हमें यूज़र का full name, user name, email और इनक्रिप्टेड पासवर्ड दिख रहा है, ठीक है। अब हम एक काम करते हैं, login करने की कोशिश करते हैं। अब हम यहाँ पे आ जाते हैं अपने login form में। तो यहाँ पे देखिए लिखा हुआ है ईमेल और यूज़र नेम, यानी कि यहाँ पे हम चाहे तो ईमेल का यूज़ कर सकते हैं login करने के लिए या फिर यूज़र नेम का। तो हम सबसे पहले यूज़र नेम का यूज़ करते हैं login करने के लिए। यहाँ पे एक गलत पासवर्ड दे देते हैं हम, ठीक है। तो देखिए यहाँ पे अलर्ट मिल रही है इनकरेक्ट पासवर्ड, ठीक है। अब की क्या करते हैं, सही पासवर्ड देंगे हम, देखते हैं कि होता क्या है। अब यहाँ पे देखिए यूज़र नेम के बजाय हम एक काम करते हैं, ईमेल यूज़ कर लेते हैं, ठीक है। तो हम दोनों में से किसी भी चीज़ से हम login कर सकते हैं। तो इस बार हम पासवर्ड सही देते हैं, ठीक है। login पे क्लिक किया हमने और उसके बाद देखिए यहाँ पर लिख कर आ रहा है वेलकम टू दिस website और हमारा जो यूज़र नेम है वो, ठीक है। ऊपर भी देखिए हमारा यूज़र नेम लिख के आ रहा है और एक लॉग आउट बटन है, ठीक है। तो देखिए डेटाबेस में जो हमारा यूज़र नेम था सेम यही चीज़ यहाँ पे लिख कर आ रही है, ठीक है। और लॉग आउट बटन पे जब हम क्लिक करेंगे तो हम क्या हो जाएंगे, लॉग आउट हो जाएंगे। तो देखिए वापस हम इसी पेज पर आ गए, ठीक है। अब हम यानी कि लॉग आउट हो चुके हैं इस website से। अब हम एक काम करते हैं कि चेक करते हैं कि अगर हमने ऐसा कोई यूज़र नेम दिया जो पहले से रजिस्टर्ड है तो क्या registration होगा या कोई अलर्ट देखने को मिलेगी हमें, ठीक है। तो पहले जो हमने यूज़र नेम यूज़ किया था वो था T J underscore one two three, ठीक है। देखिए यहाँ से हमने मैच भी करा लिया है। यहाँ पे आएंगे, ईमेल दे देते हैं, ईमेल हम अलग देंगे, ठीक है, यूनिक दे देते हैं ईमेल, और इसके बाद हम पासवर्ड दे देंगे और रजिस्टर पर क्लिक किया तो देखिए लिख के आ रहा है this user name is already taken. जो यूज़र नेम हमने लिखा है वो पहले से टेकन है, किसी ने ले लिया है उसको, ठीक है। अब एक काम करते हैं, यूज़र नेम अलग कर देते हैं और जो जीमेल है वो सेम कर देते हैं, ठीक है। अब रजिस्टर करके देखते हैं क्या होता है। तो देखिए यहाँ पे फिर से अलर्ट मिल रही है कि this email is already registered, ठीक है। तो अब हम इसकी कोडिंग करना शुरू करते हैं। इस वक्त हम XAMPP के अंदर htdocs फोल्डर के अंदर एक फोल्डर में है जिसका नाम है login underscore register, ठीक है। इस फोल्डर के अंदर हम अपने पूरे login और registration पोर्टल को रखने वाले हैं। तो यहाँ पे सबसे पहले इसको हम वी एस कोड में ओपन कर लेते हैं। लेफ्ट साइड पैनल दिया हुआ है, यहाँ पे हम एक फाइल बनाएंगे index.php, ठीक है। इस फाइल के अंदर हमारा हेडर रहेगा, उसके अलावा registration form, login form, ये सारी चीज़ें, ठीक।
इसका हम टाइटल सबसे पहले चेंज करेंगे। हमने लिखा लॉगिन एंड रजिस्टर, इससे पहले यूजर भी लिख देते हैं, ठीक है। तो यूजर लॉगिन एंड रजिस्टर, इसको अब ओपन कर लेंगे हम ब्राउजर में। तो यहाँ पे लिखेंगे local host slash login underscore register. इतना लिखकर जैसे ही हम बस फोल्डर का नाम लिखकर एंटर करेंगे तो ये उसके इंडेक्स डॉट PHP को बाय डिफॉल्ट ओपन करता है। देखिए यहाँ पे टाइटल दिख रहा है, ठीक है, इंडेक्स डॉट PHP का यूजर लॉगिन एंड रजिस्टर, ठीक। तो टाइटल दिख गया हमारा। इंडेक्स वाला जो फाइल होती है बाय डिफॉल्ट वो ओपन होती है हमेशा, तो ये ओपन हो गई। यहाँ पर सबसे पहले हमने लिया एक हेडर टैग, ठीक है। हेडर टैग को ओपन किया, इसके अंदर एक एच टू टैग लेंगे हम और यहाँ पे एक हेडिंग दे देंगे। हमने यहाँ पे चैनल का नाम ही दे दिया है TJ WEBDEV, ठीक है। इसके बाद नैव टैग लेंगे और इस नैव टैग के अंदर हम कुछ एंकर लिंक्स को रखेंगे, ठीक है, या एंकर टैग्स को ले लेंगे। यहाँ पे हम कुछ ऐसे ही लिंक्स ले रहे हैं, ठीक है, होम, ब्लॉग, कॉन्टैक्ट, इस तरीके से। इनका कोई यूज़ नहीं है, ये बस आपको दिखाने के लिए है, बस लेआउट को सही दिखाने के लिए। इसके बाद यहाँ पर हम एक डिव लेंगे जिसकी हम क्लास दे रहे हैं साइन इन अप, ठीक है, क्योंकि इसके अंदर साइन इन और साइन अप बटन होगा। अब चाहे साइन अप कह लें चाहे रजिस्टर, बात एक ही है, ठीक है। तो यहाँ पर हम इस डिव के अंदर दो बटन टैग रखने वाले हैं, ठीक है, और इनका जो टाइप होगा वो क्या होगा, बटन, यानी कि इनकी खुद की कोई फंक्शनैलिटी नहीं होगी, ये सिंपल क्लिकेबल बटन होंगे जिन पर हम JavaScript यूज करने वाले हैं, ठीक है, जो हमारा पॉपअप है उसको शो करने के लिए या हाइड करने के लिए। तो एक बटन का नाम हमने दे दिया है लॉगिन और दूसरे का दे दिया है रजिस्टर, ठीक है, और इसका आउटपुट देखिए कुछ इस तरीके से दिख रहा है। अब हमें इस पर सिर्फ स्टाइलिंग करनी है, ठीक है। तो यहाँ पे सबसे पहले हम बना लेंगे एक स्टाइल डॉट CSS नाम की फाइल, ठीक है। तो ये हमारी CSS फाइल बन गई। इस दोनों टैब को हमने स्प्लिट कर दिया है और यहाँ पर हम एक लिंक टैग लेने वाले हैं, ठीक है, PHP फाइल में, और CSS फाइल को हमने लिंक कर लिया, ठीक है। स्टाइल डॉट CSS इस फाइल से अब लिंक हो गई हमारी। तो यहाँ पर हम एक काम करते हैं, यूनिवर्सल सेलेक्टर लेते हैं। हमने कहा कि हर एक टैग की जो मार्जिन है वो बाय डिफॉल्ट जीरो रहे, पैडिंग जीरो रहे, बॉक्स साइजिंग बॉर्डर बॉक्स हो जाए, ठीक है, और उसके अलावा जो टेक्स्ट डेकोरेशन है वो हो जाए नन, ठीक है। अब इतने कोड से हो गया क्या, वो भी हम समझा देंगे अभी। और फॉन्ट फैमिली को हमने कर दिया पॉपिंस, यानी कि जो फॉन्ट है वो चेंज कर दिया। देखिए मार्जिन और पैडिंग हर एलिमेंट की या हर टैग की अलग अलग होती है, ठीक है। तो हम चाहते हैं कि ये जीरो जीरो से इनिशियलाइज हो जाए। जब लेआउट रिफ्रेश हो तो बाय डिफॉल्ट जो सभी की मार्जिन और पैडिंग हो वो जीरो रहे। बॉक्स साइजिंग बॉर्डर बॉक्स का मतलब ये है कि जब भी हम किसी भी एलिमेंट को कोई विड्थ देंगे, ठीक है, तो पैडिंग अप्लाई करने पर विड्थ चेंज नहीं होगी, ठीक है। तो यहाँ पे बॉर्डर बॉक्स करने से क्या होता है, लेआउट थोड़ा सा फ्लेक्सिबल हो जाता है, चीजें CSS अप्लाई करने में पैडिंग वगैरह दिक्कत नहीं होती। अब यहाँ पर हमने कहा कि हेडर को कर दो डिस्प्ले फ्लेक्स और फ्लेक्स डायरेक्शन कर दो रो। डिस्प्ले फ्लेक्स की हेल्प से जो हेडर के अंदर जो डायरेक्ट चाइल्ड हैं, यानी कि H two tag, nav tag और जो डिव है, ठीक है, इनको हम रो वाइज या कॉलम वाइज अरेंज कर सकते हैं, यानी कि या तो इनको हॉरिजॉन्टली ला सकते हैं या तो इन्हें वर्टिकली। तो फिलहाल ये वर्टिकली है। अब जब रिफ्रेश किया हमने तो देखिए फॉन्ट चेंज हो गई और ये हॉरिजॉन्टली अरेंज हो गए, यानी कि एक रो में आ गए, ठीक। अभी देखिए ये जो चीज़ें हैं हमारे बटन से या एंकर टैग से, ये ऊपर नीचे हैं अभी, ठीक है। अब इनकी जो वर्टिकल स्पेसिंग है, ठीक है, या वर्टिकल अलाइनमेंट कर लीजिए, हाइट के हिसाब से जो वर्टिकल अलाइनमेंट है, हम चाहते हैं वो सभी चीज़ें सेंटर में आ जाएं।
हाइट के हिसाब से चीज़ें सेंटर में आ जाए। तो अलाइन आइटम सेंटर और जस्टिफाई कंटेंट स्पेस अराउंड से क्या होता है कि हॉरिजॉन्टल स्पेसेस आ जाती हैं। तो देखिए यहाँ पे हॉरिजॉन्टल स्पेसेस आ गई और वर्टिकली ये सारी चीज़ें सेंटर में आ गई हैं। ठीक है, तो ये डिस्प्ले फ्लेक्स प्रॉपर्टी का खेल है थोड़ा सा। इसके बाद यहाँ पर हम बैकग्राउंड कलर दे देते हैं इस हेडर को। ठीक है, तो यहाँ पर हम हेक्साडेसिमल कोड यूज कर रहे हैं। उसके अलावा टेक्स्ट का कलर दे देते हैं हम यहाँ पे व्हाइट, और इसके बाद हम दे देंगे पैडिंग। ठीक है, तो टॉप और बॉटम की 20 पिक्सल और लेफ्ट और राइट की 0। तो देखिए कुछ इस तरीके से हमारा लेआउट अभी दिख रहा। इसके बाद हमने कहा कि हेडर के अंदर जो नैव टैग है और उसके अंदर जितने भी एंकर टैग्स है ना ये सारे, ठीक है, इनको सेलेक्ट करो और इनका जो कलर है वो चेंज कर दो टेक्स्ट का। उसके अलावा मार्जिन राइट इनकी बढ़ा दो, यानी कि राइट साइड थोड़े से स्पेसेस बढ़ा दो और फॉन्ट वेट थोड़ा सा बढ़ा दो, यानी कि टेक्स्ट को थोड़ा सा बोल्ड कर दो। तो देखिए अब यहाँ पे इनके बीच में स्पेसेस आ गई है, कलर चेंज हो गया है और साथ ही साथ फॉन्ट थोड़ा सा मोटा हो गया था। इसके बाद यहाँ पर हम चाहते हैं कि हेडर के अंदर जो div dot sign in up वाला जो डिव है ना, जिसके अंदर हमने बटन टैग्स को रखा है, ठीक है, तो इस डिव के अंदर जो बटन टैग्स हैं हम चाहते हैं कि उन बटन्स का बैकग्राउंड कलर चेंज हो जाए। ठीक है, तो यहाँ पर हमने फिर से हेक्साडेसिमल कोड यूज किया, इसके अंदर जो टेक्स्ट लिखे हैं उनका फॉन्ट साइज चेंज हो जाए। ठीक है, उसके बाद फॉन्ट वेट भी थोड़ा सा हम बोल्ड करना चाहते हैं, थोड़ा सा मोटा करना चाहते हैं। ठीक, और इसके बाद हमने पैडिंग अप्लाई कर दी, यानी कि बॉर्डर और टेक्स्ट के बीच में स्पेसेस आ जाएं। और यहाँ पर हमने बॉर्डर दे दिया है 2 पिक्सल सॉलिड और ब्लैक। ठीक है, ब्लैक का ये हेक्साडेसिमल कोड है और बॉर्डर रेडियस दे दिया है 5 पिक्सल, जिससे कॉर्नर थोड़ा सा कर्व हो जाए। तो देखिए आउटपुट कुछ इस तरीके से हमारा अभी के लिए दिख रहा। तो अभी इस पर जब क्लिक कर रहे हैं तो ये आउटलाइन आ रही है, तो हमें क्या करना है, अब इस आउटलाइन को रिमूव करना है। तो इसके लिए यहाँ पर हम लिखेंगे आउटलाइन नन। ठीक है, और उसके अलावा हम यहाँ पर मार्जिन लेफ्ट को थोड़ा सा बढ़ा देते हैं 20 पिक्सल। तो देखिए अब इनके बीच में यहाँ पे देखिए स्पेसेस आ गई। ठीक है, तो अब ये थोड़ा सा सही दिखने लगा। अब हमें जो सेकंड वाला बटन है यानी कि रजिस्टर वाला, ठीक है, लास्ट वाले बटन को हमें टारगेट करना है और उसका कलर चेंज करना है बैकग्राउंड। तो यहाँ पे इस कोड को हम कॉपी करेंगे और उसके बाद कोलन लास्ट चाइल्ड लिख देंगे, यानी कि बटन का जो लास्ट वाला चाइल्ड है, यानी कि जितने भी बटन्स हैं उनमें से जो लास्ट वाला है उसको टारगेट करो। दो बटन है, लास्ट वाला रजिस्टर वाला बटन है उसका बैकग्राउंड कलर चेंज हो जाएगा। अब अब यहाँ पर हमने देखिए लेआउट को रिफ्रेश किया तो हमारा जो रजिस्टर बटन है उसका कलर चेंज हो गया है। ठीक है, तो हमारा जो हेडर है वो कंप्लीट हो गया। अब हमें बनाना है पॉपअप। तो सबसे पहले हम बनाएंगे लॉगिन वाला पॉपअप। एक डिव ले लेते हैं नीचे। ठीक है, यहाँ पर हमने एक डिव ले ली है जिसकी क्लास हम देंगे पॉपअप कंटेनर। इस पॉपअप कंटेनर के अंदर हम क्या रखेंगे, अपने पूरे पॉपअप को। तो यहाँ पर हमने एक डिव ले लिया है जिसकी क्लास हमने दे दी है पॉपअप। ये दो क्लासेस या दो डिव्स को क्यों लिया है, ये दो अलग अलग क्लासेस क्यों दी हैं, वो हम आपको एक्सप्लेन कर देंगे। ठीक है, अभी आपको समझ में आ जाएगा। तो यहाँ पर हमने एक फॉर्म टैग लिया है, इस फॉर्म टैग के अंदर पूरा फॉर्म रहेगा। तो फॉर्म टैग के अंदर सबसे पहले हमने एक हेडिंग दी, हेडिंग के अंदर एक स्पैन में क्या दिया है, User Login लिख दिया हमने और एक बटन दे दिया।
बटन का जो टाइप है वो रीसेट है, यानी कि इसको क्लिक करने पर जो फॉर्म का डेटा है वो इरेज हो जाएगा, ठीक है। और इस पर क्लिक करने पर फॉर्म क्लोज भी होगा। तो हम चाहते हैं कि फॉर्म में अगर कोई डेटा लिखा हो ना तो वो इरेज होकर क्लोज हो। नेक्स्ट टाइम जब हम फॉर्म पे क्लिक करें और डेटा पुराना हुआ भरा हुआ दिखाई ना दे, ठीक है। भले हमने फॉर्म सबमिट नहीं किया लेकिन हमने क्लोज कर दिया, ठीक है, और सबमिट नहीं किया है तो जो एग्जिस्टिंग डेटा है वो हट जाना चाहिए ना, ठीक है, जब हम क्लोज करेंगे फॉर्म को। तो इस चीज़ के लिए यहाँ पे हमने रीसेट दिया इनपुट टाइप। यहाँ पे देखिए इसके बाद हमने इनपुट टैग लिया है, एक का टाइप टेक्स्ट है और दूसरे का यहाँ पर हम पासवर्ड दे रहे हैं, ठीक है। पहले वाले प्लेस होल्डर में क्या लिखा है हमने, ईमेल और यूज़र नेम, यानी कि इसमें हम ईमेल या यूज़र नेम एंटर कराएंगे और नीचे वाले में पासवर्ड। यहाँ पे नीचे एक बटन ले लिया है जिसका नाम हम दे देंगे login, ठीक है, और इसका टाइप होगा सबमिट, यानी कि इसको क्लिक करने पर हमारा ये फॉर्म सबमिट होगा। तो देखिए फिलहाल के लिए आउटपुट कुछ इस तरीके से दिख रहा है। और यहाँ पे देखिए जो भी चीजें दिख रही है अभी डिव्स वगैरह हमने एक्सप्लेन नहीं की है, जब हम CSS लगाएंगे तो आपको सारी चीजें समझ में आ जाएंगी कि क्यों स्पैन टैग लिया है, पॉपअप कंटेनर और पॉपअप वाली डिव में फर्क क्या है, ठीक है। तो सबसे पहले हम करेंगे क्या कि पॉपअप कंटेनर की जो पोजीशन है उसको सेट कर देते हैं फिक्स्ड, ठीक है। तो पोजीशन कर दिया हमने फिक्स्ड, इसकी जो पोजीशन रहेगी वो टॉप से जीरो, लेफ्ट से जीरो, ये पूरी स्क्रीन को कवर करने वाला है। तो इसकी विड्थ हंड्रेड परसेंट कर देंगे और हाइट भी हंड्रेड परसेंट कर देंगे। और यहाँ पे देखिए हम इसको बैकग्राउंड कलर बदलने वाले हैं और बैकग्राउंड कलर में हम आर जी बी ए यूज़ करेंगे। हमने यहाँ पे जीरो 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 वैल्यू दी है, यानी कि हम ब्लैक कलर यूज़ करेंगे। और ये जो लास्ट वैल्यू है जहाँ पे अल्फा लिखा है ना, ये ट्रांसपेरेंसी है। हमने कहा जो ब्लैक की ट्रांसपेरेंसी है वो जीरो पॉइंट टू होनी चाहिए। तो देखिए ये कुछ इस तरीके से दिख रहा। तो ये जो हमारा जो थोड़ा सा ट्रांसपेरेंट टाइप का दिख रहा है ना, ये हमारा पॉपअप कंटेनर है। और उसके अलावा ये जो बाकी का ऊपर जो पोर्शन दिख रहा है ये हमारी पॉपअप वाली डिव है। तो ये जो पॉपअप कंटेनर था वो असल में पूरी स्क्रीन को कवर करने के लिए बस एक डिव थी, ठीक है, और मतलब एक कह सकते हैं आप लेयर थी, ठीक है। और उसके अलावा ये जो बचा हुआ हिस्सा है ना, यानी कि जो फॉर्म है ना, फॉर्म हमारा डिव डॉट पॉपअप में है। तो अभी इसको थोड़ा सा देखिए, जब डिव डॉट पॉपअप को हम टारगेट करेंगे तो आपको चीज़ें क्लियर हो जाएंगी एकदम, ठीक। तो यहाँ पे नीचे आ जाते हैं, हमने कहा कि पॉपअप कंटेनर के अंदर जो डिव डॉट पॉपअप है उसको टारगेट करो और उसका कलर चेंज कर दो बैकग्राउंड। तो देखिए यहाँ पर इसका जो बैकग्राउंड कलर है वो कुछ इस तरीके से अब दिख रहा है, ठीक है। तो अब आपको डिफरेंस समझ में आ गया होगा आई होप, ठीक है। अब यहाँ पर हम करेंगे क्या कि इसको कर देंगे डिस्प्ले फ्लेक्स, पॉपअप कंटेनर को किया डिस्प्ले फ्लेक्स। अब इसके अंदर एक ही एलिमेंट है डिव डॉट पॉपअप, उसको हमें सेंटर में लाना है। तो यहाँ पे हमने कहा फ्लेक्स डायरेक्शन रो कर दो, अलाइन आइटम्स को सेंटर कर दो और जस्टिफाई कंटेंट को भी सेंटर कर दो। हॉरिजॉन्टली और वर्टिकली ये क्या करे, जो भी हाइट एंड विड्थ है उनमें एकदम सेंटर पे आ जाए, ठीक है। तो जो भी हाइट और विड्थ मिली थी इसको फुल स्क्रीन की मिली थी, तो उनके बीच में ये देखिए हॉरिजॉन्टली और वर्टिकली कैसे आ गया, सेंटर में आ गया, ठीक है। तो ये जो है चीज़ों को सेंटर करने का एक तरीका है डिस्प्ले फ्लेक्स की हेल्प से। अब यहाँ पर हम करेंगे क्या कि पॉपअप वाली डिव को और ठीक कर लेते हैं। हमने कहा इसकी विड्थ कर दो 350 पिक्सल, ठीक है, फॉर्म थोड़ा सा चौड़ा हो जाए, ठीक। इसके बाद हमने कहा बॉर्डर रेडियस कर दो 5 पिक्सल, यानी कि कॉर्नर्स थोड़े से कर्व कर दो। और यहाँ पर हम पैडिंग देंगे, जिससे होगा क्या कि जो बॉर्डर होगा, ठीक है, यानी कि इस डिव का जो बॉर्डर है और जो कंटेंट इनके बीच में स्पेसेस आ जाएंगी, ठीक। तो यहाँ पर हमने चारों साइड की अलग अलग वैल्यूज दी है।
तो देखिए कुछ इस तरीके से स्पेसेस वगैरह आ गई है कॉर्नर से और बॉर्डर रेडियस अप्लाई हो गया है हमारा और विड्थ भी चेंज हो गई है। अब हम फॉर्म के एलिमेंट्स पर जो है CSS अप्लाई करेंगे। तो हमने कहा div डॉट पॉपअप के अंदर जो एच टू टैग है उसको टारगेट कर लो, ठीक है। जो एच टू टैग है उसको टारगेट कर लो। एच टू के दो चाइल्ड्स हैं, एक स्पैन टैग है, एक बटन टैग है। तो इनके बीच में हमें स्पेसेस चाहिए, क्रॉस के बीच में और User Login के बीच में स्पेसेस चाहिए। तो यहाँ पर हम फिर से डिस्प्ले फ्लेक्स यूज कर रहे हैं। हमने कहा कि फ्लेक्स डायरेक्शन रो ही रखो, यानी कि एक रो में रहें चीजें, और अलाइन आइटम सेंटर यानी कि सेंटर रहे वर्टिकली जो भी हाइट है, और जस्टिफाई कंटेंट स्पेस बिटवीन से होगा क्या कि देखिए इनके बीच में स्पेसेस आ गई हैं और जो एलिमेंट है दोनों कॉर्नर में सट गए एकदम, ठीक है। इसके बाद हमने कहा कि इसकी मार्जिन बॉटम थोड़ा सा बढ़ा दो, यानी कि इसके नीचे थोड़ी सी स्पेसेस डाल दो, ठीक है। और इसका जो कलर है यानी कि जो हेडिंग टैग का जो कलर है वो चेंज कर दो। तो देखिए इसको रिफ्रेश करने पे कुछ इस तरीके से हमें आउटपुट मिल रहा। अब इस एच टू के अंदर जो बटन टैग है ना उसको टारगेट कर लेते हैं, ठीक है। तो यहाँ पर हम ये जो क्रॉस वाला बटन है उसको टारगेट करेंगे। तो इस ऊपर वाले कोड को हम कॉपी कर लेते हैं और नीचे आके लिख देते हैं, ठीक है। तो एच टू के अंदर जो बटन टैग है हम चाहते हैं कि उसका जो बॉर्डर है वो नन हो जाए, बैकग्राउंड कलर जो है ट्रांसपेरेंट हो जाए, ठीक है, कुछ भी ना रहे बैकग्राउंड कलर, जो पीछे का वैसे ही रहे। आउटलाइन नन हो जाए, यानी कि क्लिक करने पर आउटलाइन नहीं आनी चाहिए, फॉन्ट साइज चेंज हो जाए, फॉन्ट वेट थोड़ा सा बोल्ड हो जाए, ठीक है। उसके अलावा हम यहाँ पे इसका कलर चेंज कर रहे हैं, ठीक है। यहाँ पे एक और हम हेक्साडेसिमल वैल्यू दे रहे हैं। इसके बाद हम चलेंगे अपने लेआउट पर और इसको करते हैं रिफ्रेश। तो देखिए कुछ इस तरीके से हमारा जो बटन है अब वो दिख रहा, ठीक है। अब इसके बाद हम टारगेट करेंगे इनपुट टैग को। इसके बाद इस कोड को हमने कॉपी किया और यहाँ पर लिखा हमने कि div डॉट पॉपअप के अंदर जो इनपुट टैग है उसकी जो विड्थ है हंड्रेड परसेंट कर दो, उसके अंदर जो मार्जिन बॉटम रहेगी वो हम चाहते हैं ट्वेंटी पिक्सल हो जाए, यानी कि नीचे थोड़ी सी स्पेसेस डाल दो, बैकग्राउंड कलर ट्रांसपेरेंट कर दो, बॉर्डर हम चाहते हैं रिमूव कर दो इनपुट टैग्स का, लेकिन हम चाहते हैं बॉर्डर बॉटम रहे, ठीक है। तो बॉटम का जो बॉर्डर है उसकी जो वैल्यू है वो टू पिक्सल सॉलिड, यहाँ पर हम दूसरा कलर दे रहे हैं, ठीक है। ये कलर आ जाए और उसके अलावा इसका देखिए आउटपुट, तो ये देखिए कुछ इस तरीके से दिख रहा है, ठीक है। यहाँ पे देखिए जो आउटलाइन है अभी भी आ रही है, लेकिन हाँ बॉर्डर बॉटम अप्लाई हो गया है, बैकग्राउंड ट्रांसपेरेंट हो गया है। उसके अलावा विद हंड्रेड परसेंट थी ही हमारी। और अब यहाँ पे क्या करेंगे कि जो बॉर्डर रेडियस है, जो डिफ़ॉल्ट बॉर्डर रेडियस होता है थोड़ा सा भी, उसको भी हम हटा देते हैं, उसको हमने ज़ीरो कर दिया। उसके बाद यहाँ पर हम आ जाते हैं पैडिंग पर। तो टॉप और बॉटम की फाइव पिक्सल, लेफ्ट और राइट से हम चाहते हैं ज़ीरो रहे, बिल्कुल नहीं चाहिए पैडिंग। फॉन्ट वेट यानी कि जो चीज़ें हम लिखेंगे टाइप करेंगे वो थोड़ा सा बोल्ड दिखे और जो फॉन्ट साइज है वो रहे आपका फोर्टीन पिक्सल। और इसके बाद यहाँ पर हम जो आउटलाइन है वो कर देते हैं नन, यानी कि जो आउटलाइन है वो दिखनी नहीं चाहिए।
तो देखिए अब हम इस पर क्लिक भी करेंगे तो आउटलाइन नहीं आ रही है, फॉन्ट थोड़ा सा मोटा हो गया है। उसके अलावा यहाँ पे जो पैडिंग है वो भी अप्लाई हो गई है टॉप और बॉटम की, ठीक है। अब इसके बाद हमें टारगेट करना है login बटन को, ठीक है। तो इसको हम डायरेक्टली बटन टैग को टारगेट नहीं कर सकते हैं, हमें इसे क्लास देनी पड़ेगी, क्योंकि अगर हमने डायरेक्ट बटन टैग लिखकर इसको टारगेट किया तो जो एक और बटन है हमारे पास क्रॉस वाला, ठीक है, वो भी टारगेट हो जाएगा, ठीक है, क्योंकि जो हमने कहा कि डिव डॉट पॉपअप के अंदर सारे बटन को टारगेट करो, ठीक है, लेकिन ऐसा तो नहीं करना ना हमें। हमने कहा कि बटन टैग जिसकी क्लास हो login B T N, सिर्फ उसको टारगेट करना, ठीक है। तो अब ये login B T N वाली क्लास के बटन को टारगेट करेगा। तो इसका फॉन्ट वेट थोड़ा सा बोल्ड कर दो, 550 वैल्यू दे दी हमने। उसके बाद हमने कहा फॉन्ट साइज 15 पिक्सल कर दो। यहाँ पे गलती से हमने फॉन्ट स्टाइल लिख दिया है, ठीक है, रिकॉर्डिंग करते वक्त हमने ध्यान नहीं दिया था इसको, ठीक है, जब हम लेआउट बना रहे थे, तो इसको आप ठीक कर लीजिएगा, फॉन्ट साइज होगा ये। कलर हमने चेंज कर दिया है, बैकग्राउंड कलर चेंज कर दिया है इस बटन का। उसके अलावा पैडिंग अप्लाई कर दी है जिससे टेक्स्ट और बॉर्डर के बीच में स्पेसेस आ जाएं। बॉर्डर नन कर दिया है, आउटलाइन को नन कर दिया है और मार्जिन टॉप थोड़ी सी बढ़ा दिया। तो देखिए ये कुछ इस तरीके से हमारा बटन अब दिख रहा है, ठीक है, ये दिखने में बहुत अच्छा क्लासी दिख रहा है। तो अब हमारे हिसाब से यहाँ पे जो login का CSS कोड था वो कंप्लीट हो गया है, ठीक है। तो login फॉर्म की जो CSS थी वो ये थी सारी। अब हम इसकी एक और कॉपी बना लेते हैं, क्यों? क्योंकि हमें रजिस्टर फॉर्म भी बनाना है, ठीक है। तो इसको कॉपी इसलिए कर रहे हैं क्योंकि registration form में हम ज़्यादा चेंजेस नहीं करेंगे, खाली इनपुट फील्ड्स वगैरह बदलेंगी, ठीक है। तो यहाँ पर हम करते क्या है कि इसको कॉपी करके यहाँ पे पेस्ट किया। अब इसके कंटेंट को बदल देते हैं, ठीक है। कंटेंट को बदल देंगे तो इससे फ़ायदा क्या होगा कि सेम सारी चीज़ें CSS वगैरह सब कुछ सेम रहेगा, ठीक है। कुछ चीज़ें जो हमें चेंज करनी है उसको भी आपको दिखा देते हैं कैसे, ठीक है। तो ये यूज़र रजिस्टर हो जाएगा। इसके नीचे यहाँ पर देखिए जो ईमेल और यूज़र नेम है इसकी जगह पर हम लिख देंगे फुल नेम, ठीक है। इसके बाद हम यूज़र नेम के लिए एक टेक्स्ट फील्ड ले लेंगे और ईमेल के लिए जिसका टाइप होगा इनपुट टाइप ईमेल। इसके प्लेस होल्डर पे यहाँ पे लिख देते हैं हम ईमेल और ये जो टाइप था इसको भी कर देंगे हम ईमेल, ठीक है। तो यहाँ पे डैश नहीं होगा, बस E M A I L. और उसके अलावा ये जो क्लास नेम है ना login B T N, इसको चेंज करके रजिस्टर बी टी एन कर देते हैं, ठीक है। इसकी वैल्यू हम बाद में भी चेंज करेंगे, पहले इसका आउटपुट देख लेते हैं। तो देखिए कुछ इस तरीके से इसका आउटपुट देखने को हमें मिल रहा है, ठीक है। सब कुछ सेम है, बस इनपुट फील्ड्स अलग हैं, ठीक है। यहाँ पर हम कुछ चीज़ें अब चेंज करेंगे और यानी कि इसकी जो CSS है उसको चेंज करने वाले हैं हम। अब देखिए यहाँ पे ये जो रजिस्टर वाला पॉपअप है इसको हम एक और क्लास दे देते हैं, ठीक है। यहाँ पे हमने देखिए एक और क्लास दे दी जिसका नाम है रजिस्टर, ठीक है, पॉपअप के बगल में। इससे क्या होगा कि अब रजिस्टर नाम की जो क्लास है, ठीक है, इस डिव को हम इस क्लास से भी एक्सेस कर सकते हैं सिवाय पॉपअप के, ठीक है। तो पॉपअप से जो एक्सेस कर रहे हैं वो तो कर ही रहे हैं, ठीक है। ऊपर जो CSS अप्लाई हुई है ये दोनों में अप्लाई होगी, लेकिन जब हम डिव डॉट रजिस्टर को टारगेट करेंगे तो सिर्फ नीचे वाले पे CSS अप्लाई होगी, यानी कि registration form वाले पे CSS अप्लाई होगी, ठीक है। तो हमने कहा डिव डॉट पॉपअप कंटेनर के अंदर जो डिव डॉट रजिस्टर है उसका बैकग्राउंड कलर चेंज कर दो, ठीक है। तो अब बैकग्राउंड कलर किसका चेंज होगा, इस registration form का, ठीक है। तो बहुत हल्का सा देखिए लाइट कलर चेंज हुआ है, ठीक है। कलर इस वजह से चेंज किया क्योंकि इसका जो अभी हम टेक्स्ट कलर देंगे वो थोड़ा सा बहुत ज़्यादा लाइट है, तो उसको दिखने में अच्छा नहीं लग रहा, तो उसको दिखाने के लिए बस हमने सही करने के लिए, ठीक है, यूआई अच्छा रखने के लिए बस उसको ऐसा किया है, ठीक है, बैकग्राउंड कलर।
तो यहाँ पर देखिए एच टू टैग का जो कलर है वो हम चेंज कर दे रहे हैं। देखिए कुछ इस तरीके से दिख रही है हेडिंग हमारी। इसके बाद ये जो बॉर्डर बॉटम का कलर है ना, इसको हम चेंज कर देते हैं। तो यहाँ पे इस कोड को फिर से हम कॉपी करेंगे, नीचे पेस्ट करेंगे और यहाँ पे लिखेंगे इनपुट टैग। ठीक है, तो डिव डॉट रजिस्टर के अंदर जितने भी इनपुट टैग हैं उनका बॉर्डर बॉटम कलर चेंज कर दो। विद सेम रहेगी, बॉर्डर का जो स्टाइल है सॉलिड वो भी सेम रहेगा, बस कलर देखिए यहाँ पे चेंज हुआ है। इसके बाद हम उस बटन को टारगेट करेंगे जिसकी क्लास है रजिस्टर बी टी एन। ठीक है, तो यहाँ पर हमने इस कोड को फिर से कॉपी पेस्ट किया। हमने कहा इसके अंदर जो बटन टैग है जिसकी क्लास है रजिस्टर डैश बी टी एन, इसको टारगेट करो और इसका बैकग्राउंड कलर चेंज कर दो सबसे पहले। ठीक है, और बाकी की जो CSS है इसकी, ठीक है, ये जो बटन है हमारा, देखिए बैकग्राउंड कलर चेंज हुआ है ना, तो इसकी जो बाकी की CSS हम चाहते हैं जो login फॉर्म में हमने लगाई थी वो वैसी ही रहे। तो इस कोड को हम करेंगे क्या, कॉपी करेंगे और यहाँ पर इसके ऊपर ले जाकर पेस्ट कर देंगे। ठीक है, तो ऊपर वाला कोड अप्लाई हो जाएगा और क्या रिप्लेस हो जाएगा, बैकग्राउंड कलर। ठीक है, जो login फॉर्म का बैकग्राउंड कलर था वो रिप्लेस हो जाएगा किससे, नीचे जो हमने कलर दिया है उससे। तो देखिए कुछ इस तरीके से हमारा जो बटन है वो दिख रहा है। एक लास्ट काम बचा है, इसको login से हम रिप्लेस कर देते हैं रजिस्टर। ठीक है, तो ये अब रजिस्टर दिखेगा यहाँ पे। ठीक है, तो इसकी जो CSS है इसकी भी कंप्लीट हो गई। अब हमें क्या करना है, JavaScript लगाना है, यानी कि बटन के क्लिक पर जो हमारा ये पॉपअप है वो डिस्प्ले होना चाहिए और क्लोज बटन पर क्लिक करने पर हाइड। अब हम हेडर के अंदर ये जो बटन्स है ना, रजिस्टर और login, इस पर हम एक इवेंट देंगे। हम इन दोनों पर इवेंट देना चाहते हैं क्लिक का, तो हमने कहा ऑन क्लिक। जब हम इस पर क्लिक करें तो एक फंक्शन कॉल कर दो जिसका नाम होगा पॉपअप। ठीक है, अभी ये फंक्शन हम JavaScript से डिफाइन करेंगे। एक काम करते हैं, इस PHP के बजाय हम HTML के एमेट को ऑन कर लेते हैं। तो यहाँ पे ये HTML का सजेशंस अब हमें ज़्यादा देगा। ठीक है, PHP की नहीं बल्कि हमें HTML की सजेशंस मिलेंगी। जब हम थोड़ी सी चीज़ें लिखेंगे HTML की तो ढेर सारा जो आगे का कोड है वो हमको जल्दी मिल जाएगा। ठीक, तो हम चाहते हैं दोनों पॉपअप कंटेनर डिस्प्ले नन हो बाय डिफॉल्ट। ठीक, तो देखिए यहाँ पे लेआउट को रिफ्रेश किया तो दोनों डिस्प्ले नन है। अब इन पर हम क्लिक की फंक्शनैलिटी देते हैं। तो हमने कहा जब इन पर क्लिक करें हम तो पॉपअप नाम का एक फंक्शन कॉल हो जाए। तो नीचे हमने एक स्क्रिप्ट टैग ले लिया है और इसके अंदर हम एक फंक्शन क्रिएट करेंगे जिसका नाम है पॉपअप। अब देखिए ये पॉपअप क्या करेगा, एक वैल्यू रिसीव करेगा। ठीक है, वैल्यू क्या होगी, इन दोनों में से एक का नाम, यानी कि आपको login वाला फॉर्म दिखाना है या registration वाला फॉर्म। ठीक है, तो उनका नाम आप हमें बता दो। तो नाम के लिए हम एक काम करते हैं, इन दोनों डिव को एक आईडी दे देते हैं। हमने कहा कि इसकी आईडी है login पॉपअप और ये नीचे वाला जो registration form है इसकी जो आईडी है वो है रजिस्टर पॉपअप। ठीक है, तो ये दोनों यूनिक नाम मिल गए हैं। ठीक है, तो अब हम जब login पॉपअप को कॉल करेंगे या login पॉपअप को बुलाएंगे तो कौन वाला login फॉर्म हमें दिखेगा पूरा। तो देखिए पहले वाले बटन में हमने पास कर दिया login पॉपअप और दूसरे बटन पे हमने पास कर दिया रजिस्टर पॉपअप। ठीक है, अब ये फंक्शन क्या करेगा, इन दोनों का नाम रिसीव करेगा एक वेरिएबल में और उन वेरिएबल में हम करेंगे क्या कि चेक करेंगे कि अगर ये डिस्प्ले नन है तो इसको डिस्प्ले ब्लॉक कर दो या डिस्प्ले फ्लेक्स कर दो। देखिए यहाँ पे जो बाय डिफॉल्ट डिस्प्ले है वो क्या है, फ्लेक्स है। ठीक है, अगर राइट साइड आप देखें तो। ठीक, तो हम चाहते हैं कि जो भी नाम आए वो इस पॉपअप अंडरस्कोर नेम नाम के वेरिएबल में स्टोर हो जाए उसके बाद हम एक वेरिएबल ले रहे हैं गेट अंडरस्कोर पॉपअप, ठीक है। इस वेरिएबल में हम क्या करेंगे, इस वेरिएबल की हेल्प से हम एक्सेस करेंगे। हमने कहा document dot get element by ID, एक एलिमेंट को एक्सेस करो जिसकी आईडी है पॉपअप नेम। अब उस नाम को हमने यहाँ पास कर दिया, ठीक है। तो जो भी बटन क्लिक होगा, जो नाम यहाँ पे पास होगा, उसको हम एक्सेस कर पाएंगे। तो देखिए ये बाय डिफॉल्ट डिस्प्ले फ्लेक्स है, जैसा कि हमने कहा। हमने कहा इफ गेट पॉपअप, जो पॉपअप आप एक्सेस कर रहे हो उसकी जो स्टाइल है, उस स्टाइल में देखो अगर display equals to equals to flex है, यानी कि वो पहले से ही अगर फ्लेक्स है तो उसको क्या करो, अगर फ्लेक्स होगी तो इसका मतलब वो दिख रहा है, अगर दिख रहा है तो उसे क्या करना है, हमें हाइड करना है, ठीक है। तो हम सेम कोड को फिर से क्या करेंगे, कॉपी करके पेस्ट कर देंगे और इसको कर देंगे नन। हमने कहा अगर डिस्प्ले फ्लेक्स है यानी कि दिख रहा है तो उसे डिस्प्ले नन कर दो, हाइड कर दो, और अगर नहीं दिख रहा है फॉल्स, एल्स में आ जाएंगे, ठीक है। तो क्या करो, उसको डिस्प्ले फ्लेक्स कर दो, यानी कि उसको दिखा दो, ठीक है, हम उसको देखना चाहते हैं। अब हम एक काम करते हैं कि इसका आउटपुट देख लेते हैं और यहाँ पर लेआउट को रिफ्रेश किया। अब देखिए लॉगिन पे जब हम क्लिक करेंगे तो देखिए मॉडल शो होने लगा, यानी कि JavaScript सही से काम कर रही। लेकिन हम चाहते हैं कि क्लोज बटन पे भी सेम काम हो, ठीक है। क्लोज बटन पे क्लिक करने पर क्या हो, ये क्लोज हो जाए। तो इस चीज़ के लिए हमें ज़्यादा सोचने की ज़रूरत नहीं है, हमें आना होगा वापस इस लॉगिन फॉर्म में, ठीक है। यहाँ पर हमें एक इवेंट ऐड कर रहे हैं, ठीक है। हमने कहा कि जब ये बटन क्लिक हो तो सेम फंक्शन कॉल करो और यहाँ पर हम पास कर देंगे क्या, लॉगिन पॉपअप वाली आईडी, ठीक है। एक आईडी पास करेंगे जिसका नाम है लॉगिन डैश पॉपअप। तो होगा क्या कि ये जब आईडी पास होगी तो ये क्या हो चुकी होगी, डिस्प्ले फ्लेक्स, और ये कंडीशन चेक करेगा हमारा फंक्शन कि क्या ये डिस्प्ले फ्लेक्स है, ठीक है। पॉपअप अगर डिस्प्ले फ्लेक्स होगा तो क्या हो जाएगा, नन हो जाएगा, ठीक है। और ये बटन कब दिखेगा, ये जो क्रॉस वाला बटन है कब दिखेगा, जब हमारा जो पॉपअप है वो डिस्प्ले फ्लेक्स होगा, ठीक है। और जब वो फ्लेक्स होगा और बटन पे हम क्लिक करेंगे तो वो डिस्प्ले नन हो जाएगा। तो यहाँ पर देखिए हमने रजिस्टर वाले जो हमारा फॉर्म था, पॉपअप था, उसमें भी हमने पास कर दिया रजिस्टर डैश पॉपअप, ठीक है। अब ये सही से काम करेगा। अब इसका आउटपुट चेक कर लेते हैं। लॉगिन पे क्लिक करेंगे, नन था, फ्लेक्स हो गया। क्लोज पे क्लिक किया तो वापस नन हो गया, ठीक है। तो इस तरीके से डिस्प्ले फ्लेक्स और नन के बीच में हम स्विच कर रहे हैं, ठीक है, बटन के क्लिक पे JavaScript की हेल्प से, ठीक है। तो ये हमारा जो फ्रंट एंड था वो कंप्लीट हो गया है। अब हम बढ़ते हैं PHP स्क्रिप्ट्स की ओर। अब यहाँ पर हम बनाएंगे एक कनेक्शन डॉट PHP की फाइल, ठीक है। तो इस स्टाइल डॉट CSS को बंद कर देते हैं और यहाँ पर एक फाइल ले लेते हैं कनेक्शन डॉट PHP, क्योंकि अब हमें डेटाबेस के साथ कनेक्टिविटी करानी है। तो एक काम करते हैं, डेटाबेस बना लेते हैं एक, ठीक है। तो हम वापस चलेंगे अपने वेब ब्राउजर पर और लोकल होस्ट लिखकर PHP माई एडमिन को ओपन करेंगे। यहाँ पे लेफ्ट साइड पे देखिए न्यू बटन पे क्लिक करेंगे, हमें एक नया डेटाबेस बनाना है जिसका नाम होगा टेस्टिंग, ठीक है। इसके बाद इसके अंदर हमें रजिस्टर्ड यूजर का डेटा स्टोर कराना है, तो एक टेबल बना लेते हैं रजिस्टर्ड अंडरस्कोर यूजर, ठीक है। और इसमें चार कॉलम होनी चाहिए, ठीक है। चार कॉलम की एक टेबल होगी।
अब पहला कॉलम होगा फुल नेम के लिए, ठीक है, दूसरा कॉलम होगा हमारा यूज़र नेम के लिए, तीसरा होगा ईमेल के लिए और चौथा होगा पासवर्ड के लिए। पासवर्ड हम इनक्रिप्ट करके स्टोर कराएंगे, ठीक है। और इन सभी का जो टाइप होगा यानी कि जो डेटा टाइप होगा वो क्या होगा, वार कैर, यानी कि इसमें हम इंटीजर, अल्फ़ाबेट्स या कोई स्पेशल सिंबल, इन सभी के कॉम्बिनेशन में चीज़ों को स्टोर करा सकते हैं, ठीक है। उसके अलावा इन सभी की जो लेंथ होगी, नंबर ऑफ कैरेक्टर्स कितने स्टोर करा सकते हैं हम, ठीक है, हर एक फील्ड में, ठीक है, तो वो होगा हंड्रेड। उसके अलावा इसके बाद नीचे आएंगे, सेव पर क्लिक कर देंगे, ठीक है। तो रजिस्टर्ड यूज़र के लिए जो टेबल होगी हमारी वो ये है, इसमें जो यूज़र रजिस्टर करेंगे उनका डेटा स्टोर होगा। इसके बाद हम ईमेल को प्राइमरी की सेट कर देंगे, ठीक है। हम चाहते हैं कि ईमेल की कोई कॉपी नहीं बननी चाहिए, ईमेल अपने आप में एक यूनिक हो, ठीक है, यानी कि हर रो में जो ईमेल होगा सभी का वो अलग होगा। और हम चाहते हैं यूज़र नेम भी क्या हो, यूनिक, तो इसमें हम एक कांस्टेंट डाल दे रहे हैं यूनिक का, ठीक है। तो ईमेल को हमने प्राइमरी की बना दिया है और यूज़र नेम को यूनिक। यहाँ पर हम ईमेल को ज़्यादा प्रायोरिटी दे रहे हैं in comparison to user name, ठीक है। यूज़र नेम यूनिक है यानी कि यूज़र नेम नल हो सकता है, यूज़र नेम की वैल्यू नल हो सकती है क्योंकि हमने उसको यूनिक सेट किया है, लेकिन प्राइमरी की कभी नल नहीं होती, ठीक है। प्राइमरी की में आप ईमेल को कभी भी नल वैल्यू स्टोर नहीं करा सकते। इसके बाद हम डेटाबेस के साथ कनेक्टिविटी करा लेंगे, तो उसके लिए हमारे पास एक फंक्शन होता है MySQL अंडरस्कोर कनेक्ट, ठीक है। इसमें सबसे पहले हम क्या पास करते हैं, लोकल होस्ट, ठीक है, यानी कि होस्ट कौन है, फिर यूज़र नेम जो कि है रूट, उसके बाद पासवर्ड इसका डिफॉल्ट होता है ब्लैंक, और उसके बाद लास्ट में डेटाबेस जिसके साथ आपको कनेक्ट करना है। इसको हमने एक वेरिएबल में स्टोर करा लिया है, जिससे आगे जब हम कोई क्वेरी फायर करेंगे तो हमें इस वेरिएबल की नीड पड़ेगी, ठीक है। ये जो फंक्शन है हमें इसको पास करने के बजाय सीधा वेरिएबल पास कर देंगे इसका। हमने कहा इफ एक कंडीशन चेक कर लो, MySQL कनेक्ट एरर फंक्शन को कॉल करो कि डेटाबेस को कनेक्ट करते वक्त अगर कोई एरर आ रही है तो क्या करो, एको करा दो। स्क्रिप्ट टैग में हम एक अलर्ट लिख देंगे, तो इससे होगा क्या इस लाइन से कि हमें JavaScript का एक अलर्ट दिखाई देगा और इसमें लिखकर आएगा can not connect to database, यानी कि अगर ये इफ वाला ब्लॉक ट्रू हुआ, कनेक्ट करने में डेटाबेस को कोई एरर आ रही है तो ये अलर्ट दिखेगी और एग्जिट फंक्शन कॉल हो जाएगा। इससे क्या होगा कि इसके नीचे कोई भी कोड एग्जीक्यूट नहीं होगा, ठीक है। और इस कनेक्शन फाइल को हम एकदम ऊपर इंपोर्ट करा लेंगे, ठीक है। ये इंडेक्स डॉट PHP है ना, इसके एकदम ऊपर इंपोर्ट करा लेंगे। यहाँ पर हम यूज़ करेंगे रिक्वायर फंक्शन। हमने कहा कि हमें एक फाइल की रिक्वायरमेंट है जिसका नाम है कनेक्शन डॉट PHP, ठीक है। तो अब जब हम इंडेक्स डॉट PHP को रिफ्रेश करेंगे तो डेटाबेस कनेक्ट हो जाएगा। अगर नहीं हो पाएगा कनेक्ट तो होगा ये कि हमें एक अलर्ट दिखाई देगा, एरर दिखाई देगी। तो देखिए यहाँ पे कितनी बार भी हम रिफ्रेश करें हमें कोई भी अलर्ट नहीं दिख रहा है, इसका मतलब डेटाबेस से हम सक्सेसफुली कनेक्ट हो गए हैं। इनपुट फील्ड के जो डेटा है उसको एक्सेस करने के लिए हमें यहाँ पे नेम एट्रीब्यूट देना पड़ेगा, ठीक है। तो हमने कहा इस इनपुट फील्ड का नाम दे दो ईमेल अंडरस्कोर यूजर नेम, क्योंकि इसमें यूजर क्या एंटर करेगा, ईमेल या फिर यूजर नेम अपना, ठीक है। और इस इनपुट फील्ड का नाम सेम दे दो पासवर्ड, ठीक है।
और इस बटन का नाम दे दो login. ठीक है, ईमेल और यूज़र नेम क्यों लिखा है हमने, क्योंकि इसमें हम यूज़र को login करा सकते हैं ईमेल या यूज़र नेम दोनों में से किसी भी चीज़ को एंटर करा के। ठीक है, वो अपना चाहे ईमेल लिख दे चाहे यूज़र नेम लिख दे, दोनों की हेल्प से वो login कर सकता है। उसके अलावा मेथड हम यूज़ कर रहे हैं पोस्ट, क्योंकि हम सेंसिटिव डेटा भेज रहे हैं। ठीक है, पासवर्ड हम नहीं चाहते यूआरएल में दिखे, ठीक है, तो इसलिए हम गेट नहीं यूज़ कर रहे हैं। यहाँ पर हम फॉर्म का जो डेटा है वो अलग PHP फाइल में मैनेज करेंगे, जिसका नाम होगा login अंडरस्कोर रजिस्टर। ठीक है, तो ये जो login रजिस्टर वाली PHP फाइल है इसमें इस पूरे फॉर्म के डेटा को हम भेजेंगे। यहाँ पर हम लिख सकते थे पूरा PHP की स्क्रिप्ट नीचे, लेकिन बहुत ज़्यादा हौच पौच हो जाता और एक ही जगह पे बहुत खिचड़ी पक जाती, हम नहीं चाहते इसको ऐसा करना। ठीक है, तो यहाँ पर हमने एक एक्शन लगा दिया है login underscore register dot P H P, यानी कि जब ये login फॉर्म सबमिट होगा तो इसका डेटा चला जाएगा login underscore register dot P H P वाली फाइल पे। अब रजिस्टर वाले फॉर्म पे भी हम सेम काम करेंगे, यहाँ पे हम मेथड दे देंगे पोस्ट और एक्शन दे देंगे login underscore register dot P H P. इसका भी जो डेटा होगा वो सेम वाली फाइल पे जाएगा, login अंडरस्कोर रजिस्टर वाली। ठीक है, इसमें जो इनपुट फील्ड है पहले वाले का नाम दे दिया फुल नेम, दूसरे वाले में नाम हमने दे दिया यूज़र नेम, तीसरे में हम ईमेल लिख दे रहे हैं और चौथे में हम दे दे रहे हैं पासवर्ड। ठीक है, और ये जो रजिस्टर बटन है इसमें जो बटन का नाम होगा नेम एट्रीब्यूट यहाँ पे दे देते हैं हम रजिस्टर। ठीक है, तो कनेक्टिविटी हो गई, सभी इनपुट फील्ड्स को नाम दे दिए, बटन टैग को नाम दे दिए। अब हम क्या करेंगे, PHP कोड्स को लिखेंगे और ठीक है, login अंडरस्कोर रजिस्टर वाली फाइल पर चलते हैं। यहाँ पर हम क्या करेंगे, PHP स्क्रिप्ट को ओपन करेंगे। ठीक है, अब हमें हैंडल करना है दो बटन के क्लिक को, एक रजिस्टर वाला और एक login वाला। सबसे पहले हम मैनेज करेंगे रजिस्टर फॉर्म को। ठीक है, तो यहाँ पर हमने लिखा if is set dollar underscore post, इसके अंदर एक इंडेक्स दे देते हैं रजिस्टर नाम का, यानी कि जब रजिस्टर बटन क्लिक होगा तो ये वाला इफ ब्लॉक एग्जीक्यूट हो जाएगा। ठीक है, ये वाला जो इफ है पूरा एग्जीक्यूट हो जाएगा। तो यहाँ पे डायरेक्टली हम डेटा जो होगा यूजर का वो इंसर्ट नहीं करा देंगे रजिस्टर्ड वाली टेबल में। ठीक है, पहले हम चेक करेंगे कि कोई ऐसा यूजर तो नहीं है जिसके पास पहले से वो ईमेल या यूजर नेम हो। ठीक है, अगर ईमेल या यूजर नेम पहले से ही रजिस्टर्ड है तो हमें यहाँ पे एक स्पेसिफिक अलर्ट दिखानी होगी सही से। ठीक है, तो उसके लिए हम यहाँ पे लिखेंगे एक क्वेरी। ठीक है, हम एक क्वेरी चलाएंगे कि पहले चेक करो कि कोई ऐसा यूजर तो नहीं है डेटाबेस में जिसके पास पहले से वो यूजर नेम या ईमेल हो। तो हमने एक वेरिएबल लिया है यूजर अंडरस्कोर एग्जिस्ट क्वेरी। ठीक है, इसके अंदर हम एक क्वेरी लिखेंगे। तो इस वेरिएबल में हम एक क्वेरी स्टोर कर रहे हैं। हमने कहा select asterisk from registered user, यानी कि रजिस्टर्ड यूजर नाम की टेबल में से सारा डेटा फेच करो। वेयर, हमने एक कंडीशन दे दी, हमने कहा where user name equals to एक सिंगल कोट दे दिया हमने, और या फिर ईमेल इक्वल्स टू। अब यूजर नेम में हम क्या करेंगे, जो पोस्ट मेथड की हेल्प से, यानी कि डॉलर अंडरस्कोर पोस्ट में जो यूजर नेम पास हुआ होगा, ठीक है, फॉर्म की हेल्प से जो भी यूजर नेम आया होगा उसको यहाँ पे पास कर देंगे, और ईमेल में डॉलर अंडरस्कोर पोस्ट जो ईमेल पास हुआ होगा फॉर्म में, ठीक है, जो भी यूज़र ने इनपुट किया होगा यूज़र नेम और ईमेल, इन दोनों को हमने यहाँ पे पास कर दिया, ठीक है। तो यूज़र ने जो भी यूज़र नेम और ईमेल एंटर किया होगा अपने फॉर्म में registration वाले, ठीक है, अगर वो मौजूद होगा डेटाबेस में तो फेच हो जाएगा, ठीक है, वो सेलेक्ट हो जाएगा या फेच हो जाएगा। तो अब हमें क्या करना है, क्वेरी को फायर करना है, तो उसके लिए हम यूज़ करते हैं MySQL underscore query function. हमने पहले पास किया लिंक, यानी कि डॉलर कॉन वाला वेरिएबल जो कि कनेक्शन वाली फाइल में है हमारे, ठीक है। इसके बाद हमने पास किया जो क्वेरी है हमारी वो, तो क्वेरी हमारी स्टोर थी user underscore exist query नाम के वेरिएबल में, और रिक्वायर करा लेंगे हम कनेक्शन डॉट PHP, ठीक है। इसकी हेल्प से क्या होगा कि डॉलर कॉन को हम एक्सेस कर पाएंगे, ठीक है। तो कनेक्शन वाली फाइल को भी यहाँ पे हमने इंक्लूड करा लिया है, और इसका जो रिजल्ट होगा यानी कि MySQL query ट्रू भी हो सकती है, क्वेरी चल भी सकती है, नहीं भी चल सकती है। तो इसका जो भी रिजल्ट होगा वो किस में स्टोर करा दो, डॉलर रिजल्ट नाम के वेरिएबल में स्टोर करा दो। उसके बाद यहाँ पर हम एक कंडीशन चेक करेंगे, हमने कहा इफ डॉलर रिजल्ट यहाँ पर हमने पास किया, अगर इसकी वैल्यू ट्रू होगी तो इफ ब्लॉक एग्जीक्यूट होगा, अगर फॉल्स होगी तो एल्स ब्लॉक एग्जीक्यूट होगा, ठीक है। एल्स में कब आएंगे, जब क्वेरी नहीं चल पाएगी। ये पहली क्वेरी है, अगर ये पहली क्वेरी नहीं चल पाई तो एल्स में आ जाएंगे हम। अगर चल जाएगी तो रिजल्ट की वैल्यू क्या होगी, ट्रू हो जाएगी, तो क्या हो जाएगा, जो इफ ब्लॉक है वो एग्जीक्यूट हो जाएगा, ठीक है। अगर नहीं चल पाई तो हम चाहते हैं एको करा दो। क्या एको कराओ, एक स्क्रिप्ट एको कराओ। स्क्रिप्ट में क्या लिखेंगे हम, अलर्ट, ठीक है। हम JavaScript का एक अलर्ट देंगे। हमने कहा इसके अंदर लिख दो कैन नॉट रन क्वेरी. ये जो अलर्ट है हमारा वो हमें दिखेगा login underscore register dot P H P पे, यानी कि इस वाली फाइल पे दिखेगा। लेकिन हम चाहते हैं कि जब इस अलर्ट पे हम ओके करें तो वापस कहाँ पहुंच जाएं, index dot P H P पे, ठीक है। हम उसी जगह पे वापस पहुंच जाएं जहां से इस फॉर्म को हमने फायर किया था, ठीक है, या इस फॉर्म को जहां पे हमने सेंड किया था। तो यहाँ पर हमने लिख दिया है window dot location dot H R E F equals to index dot P H P. इसकी जो लोकेशन है वो वापस बदल दो index dot P H P से। तो अगर ये क्वेरी सक्सेसफुली रन नहीं करेगी या एग्जीक्यूट नहीं करेगी तो हमें ये अलर्ट देखने को मिलेगा, और अगर कर जाती है तो इफ ब्लॉक एग्जीक्यूट होगा। तो जैसे ही क्वेरी सक्सेसफुली एग्जीक्यूट हो तो हमने कहा एक काम करो, चेक करो कि नंबर ऑफ रोज कितनी सेलेक्ट हुई हैं, कितनी नंबर ऑफ रोज फेच हुई हैं, ठीक है। तो MySQL num रोज की हेल्प से हम फेच कर पाएंगे नंबर ऑफ रोज। किसकी फेच करनी है, डॉलर रिजल्ट की, ठीक है, जो ये क्वेरी चली है उसकी। तो अगर number of rows greater than zero है, ठीक है, यानी कि ये ग्रेटर देन जीरो, ये ग्रेटर देन जीरो कब होगा, जब यूजर नेम या ईमेल मैच कर जाएगा, ठीक है। हो सकता है हमें दो रोज मिल जाएं, एक में हमें यूजर नेम कॉमन मिल जाए और दूसरे वाले में हमें ईमेल कॉमन मिल जाए, ठीक है। तो अगर यूजर नेम और ईमेल पहले से प्रेजेंट है तो ये इफ वाला ब्लॉक एग्जीक्यूट हो जाएगा, वरना एल्स वाले में आ जाएंगे, ठीक है। नंबर ऑफ रोज अगर जीरो से ज़्यादा है तो इसका मतलब यूज़र या ईमेल पहले से प्रेजेंट है, ठीक है, हमारी टेबल के अंदर। तो हमें यहाँ पे अलर्ट दिखाना पड़ेगा।
कि यूज़र नेम या ईमेल रजिस्टर्ड है। तो यहाँ पर हम करेंगे क्या कि MySQL fetch assoc function का यूज़ करेंगे, ठीक है, एक एसोसिएटिव एरे के फॉर्म में डेटा को फेच करने के लिए। हमने कहा जो रजिस्टर्ड यूज़र है ना उसका डेटा फेच करो और स्टोर करा दो किसमें, डॉलर अंडरस्कोर फेच वाले वेरिएबल में। अब बात आती है कि यहाँ पे हम डेटा फेच क्यों करा रहे हैं, तो उसका एक ही रीज़न है, क्योंकि हमें डिफ्रेंशिएट भी तो करना है ना कि यूज़र नेम मैच कर रहा है या ईमेल, क्योंकि रो तो दोनों में से किसी भी एक को मैच करने पर सेलेक्ट हो जाएगी यहाँ पे। और कीवर्ड यूज़ किया ना हमने कि यूज़र नेम या ईमेल कुछ भी मैच कर जाए तो उस रो को फेच कर लो पूरा। तो यहाँ पर हमने एक कंडीशन दे दी, हमने कहा इफ रिजल्ट फेच का जो यूज़र नेम है, ठीक है, उसको मैच कराओ हमारे दिए हुए यूज़र नेम से, ठीक है। मान लीजिए कि एक रो सेलेक्ट हुई जिसमें ईमेल कॉमन था लेकिन यूज़र नेम कॉमन नहीं था, तो कंडीशन तो चेक करानी पड़ेगी ना कि ईमेल के लिए अलग हमको अलर्ट दिखानी है और यूज़र नेम के लिए अलग। तो हमने कहा कि अगर यूज़र नेम मैच कर जाए, जो भी रो हमने सेलेक्ट की है उसका यूज़र नेम हमारे दिए हुए यूज़र नेम की वैल्यू से मैच कर जाता है, तो ये अलर्ट दिखा दो, ठीक है। नीचे वाले कोड को बस हमने कॉपी पेस्ट किया है, ठीक है, और यहाँ पर हम अलर्ट को बस चेंज कर देंगे। हमने कहा इसमें लिख दो यूज़र नेम ऑलरेडी टेकन, ठीक है, और इसके बाद हम window dot location dot H R E F को ही यूज़ करेंगे क्योंकि हमें वापस जाना है index dot P H P पे, ठीक है। तो जो रो फेच हुई है उसका अगर यूज़र नेम मैच कर रहा है तो ये अलर्ट दिखा देना, ठीक है, और उसके साथ साथ क्या दिखा देना, उसका नाम, यानी कि जो भी यूज़र नेम टेकन है पहले से वो भी दिखा दो, जिसे यूज़र भूल ना जाए गलती से कि उसने यूज़र नेम क्या दिया था। तो ये वाला इफ ब्लॉक कब एग्जीक्यूट होगा, ये जो MySQL num रोज वाला है, ठीक है, जब जो नंबर ऑफ फील्ड्स होंगी ग्रेटर देन जीरो होंगी, इसका मतलब क्या है कि यूज़र पहले से उस ईमेल या यूज़र नेम को पहले से लिया हुआ है, कोई यूज़र तो होगा जिसने उस ईमेल या यूज़र नेम को टेक किया हुआ है। हमने कहा कि अलर्ट में, ठीक है, ये जो यूज़र नेम को मैच करा रहे हैं हम, अगर यूज़र नेम मान लीजिए किसी रो का मैच नहीं किया, जो भी रो हमने फेच की है उसका यूज़र नेम मैच नहीं कर रहा, तो ऑब्वियस सी बात है कि ईमेल मैच करेगा फिर, ठीक है, तभी तो वो रो सेलेक्ट हुई है। नंबर ऑफ रोज, ठीक है, जो भी हमने सेलेक्ट की है उसका या तो यूज़र नेम मैच करेगा या ईमेल। तो हमने यहाँ पे एक ऊपर एक कमेंट डाल दिया है कि error for user name already registered, यानी कि ये इफ ब्लॉक कब एग्जीक्यूट होगा, जब यूज़र नेम पहले से रजिस्टर्ड होगा, ठीक है। तो यूज़र नेम जब रजिस्टर्ड होगा तो ये एरर देखने को मिलेगी, और अगर यूज़र नेम रजिस्टर्ड नहीं हुआ तो कॉमन सी बात है एल्स में आ जाएंगे हम और ईमेल के लिए एक अलर्ट दिखा देंगे सीधा। यहाँ पे कंडीशन चेक कराने की जरूरत नहीं है क्योंकि ऑब्वियस सी बात है अगर यूज़र नेम मैच नहीं हुआ तो ईमेल मैच हुआ होगा, तभी तो नंबर ऑफ रोज सेलेक्ट हुई है वो, ठीक है, तभी तो वो रो सेलेक्ट हुई है। तो यहाँ पे अलर्ट दिखा दो कि ईमेल ऑलरेडी रजिस्टर्ड, और यहाँ पे ईमेल भी हम फेच करा के दिखा दे रहे हैं, ठीक है। तो यहाँ पे इस वाले एल्स में क्या लिख देते हैं, एक कमेंट डाल देते हैं error for email already registered.
ठीक है, तो ये वाला एल्स कब एग्जीक्यूट होगा, जब ईमेल पहले से रजिस्टर किया होगा हमने। तो ये तो हो गया एक सिनेरियो कि हमें नंबर ऑफ फील्ड्स जो हैं वो ज़ीरो से ज़्यादा मिल जाएंगी। ठीक है, तो ये वाला जो इफ ब्लॉक है वो एग्जीक्यूट होगा तब इट विल बी एग्जीक्यूटेड। यहाँ पे कमेंट डाल रहे हैं कि इफ यूज़र नेम और ईमेल इज ऑलरेडी रजिस्टर्ड। ठीक है, और ये नीचे वाले को हटा देते हैं। तो अगर यूज़र नेम या ईमेल पहले से रजिस्टर्ड है तो ये वाला इफ ब्लॉक एग्जीक्यूट हो जाएगा, क्योंकि नंबर ऑफ रोज ज़ीरो से ज़्यादा है। अगर ज़ीरो से ज़्यादा नहीं है, ठीक है, तो इसका मतलब यूज़र नेम और ईमेल पहले से रजिस्टर्ड है नहीं, हम आराम से registration कर सकते हैं। ठीक है, तो यहाँ पे अब हम आगे क्या करेंगे, registration कराएंगे। हमें एक इंसर्ट क्वेरी चाहिए, तो यहाँ पर हम इंसर्ट क्वेरी को कर लेते हैं कॉपी यहाँ से और वापस चलते हैं अपने लेआउट पर और उसको कर देंगे यहाँ पे एक पेस्ट। तो नंबर ऑफ रोज जब ज़ीरो से ज़्यादा नहीं होंगी तो ये एल्स वाला ब्लॉक एग्जीक्यूट होगा। तो यहाँ पर क्वेरी नाम के एक वेरिएबल में हमने क्वेरी को कर दिया है पेस्ट। ठीक है, तो अब जो इसके अंदर जो वैल्यूज़ हैं हमें उन्हें चेंज करना होगा। किससे चेंज करना होगा, हम यहाँ पर डॉलर अंडरस्कोर पोस्ट मेथड की हेल्प से जो वैल्यूज़ आ रही हैं उनको लिखेंगे। ठीक है, सभी को सिंगल कोट्स में हमें लिखना रहेगा। तो यहाँ पर सबसे पहले हम लिख देते हैं डॉलर अंडरस्कोर पोस्ट की हेल्प से जो फुल नेम आ रहा है उसको फुल नेम वाले कॉलम में इंसर्ट करा देना। इसके बाद जो यूज़र नेम आएगा उसको यूज़र नेम वाले कॉलम में इंसर्ट करा देना। इसके बाद जो हमारा ईमेल होगा उसको ईमेल वाले में इंसर्ट करा देना और पासवर्ड को भी पासवर्ड वाले में। ठीक है, पासवर्ड को भी यहाँ पर हम इनक्रिप्ट नहीं कर रहे हैं, कहाँ पे करेंगे वो आपको थोड़ी देर में आगे पता चलेगा। ठीक है, तो ये क्वेरी हमारी हो गई रेडी। हमें इसे करना है फायर बस। ठीक है, तो यहाँ पर हम एक कंडीशन लगाएंगे इफ और क्वेरी को फायर करेंगे। तो इसके लिए हम यूज़ करेंगे MySQL query फंक्शन। हमने कहा क्वेरी फायर करो इस कनेक्शन पर और जो क्वेरी है हमारी वो डॉलर क्वेरी नाम के वेरिएबल में है। तो अगर क्वेरी फायर हो जाती है, ठीक है, तो इफ वाला ब्लॉक एग्जीक्यूट होगा, वरना एल्स वाला एग्जीक्यूट होगा। तो अगर क्वेरी फायर नहीं हो पाती है तो यहाँ पे ये अलर्ट दिखा देना, ठीक है, कि कैन नॉट रन क्वेरी, और वापस हमें भेज देना इंडेक्स वाली फाइल पे। और अगर क्वेरी चल जाती है तो, तो क्या करना है, ठीक है, तो ध्यान दीजिए यहाँ पर हम कमेंट डाल दे रहे हैं फिर से। हमने कहा कि if data can not be inserted तो एल्स वाला एग्जीक्यूट हो जाएगा, और ये कब एग्जीक्यूट होगा, इफ डेटा इंसर्टेड सक्सेसफुली। ठीक है, अगर डेटा इंसर्ट हो जाएगा सक्सेसफुली तो ये एग्जीक्यूट हो जाएगा। ठीक है, तो यहाँ पर हमें ज़्यादा कुछ करना नहीं है, सेम अलर्ट को पेस्ट करेंगे और यहाँ पे चेंजेस कर देते हैं थोड़े से। तो यहाँ पर हम लिख देते हैं registration सक्सेसफुल। ठीक है, तो अगर क्वेरी चल जाएगी तो registration सक्सेसफुल लिखकर हमें आ जाएगा। ठीक, इसको कोलैप्स कर देते हैं। यहाँ पे देखिए ये वाला एल्स कब एग्जीक्यूट होगा, फिर से यहाँ पर हम कमेंट डाल देते हैं कि it will be executed if there are, या फिर कह सकते हैं कि no one has taken user name और ईमेल। किसी ने अगर यूजर नेम या ईमेल नहीं टेक किया होगा पहले से, ठीक है, तब ये एल्स एग्जीक्यूट हो जाएगा। अब हम चलते हैं अपने लेआउट की ओर, इसको रिफ्रेश करते हैं और registration वाला जो फॉर्म है इसको चेक करते हैं। तो यहाँ पर हमें एक फुल नेम दे देते हैं तौसीफ, ठीक है, उसके बाद एक यूजर नेम तौसीफ वन टू थ्री, ठीक है, इसके बाद एक ईमेल दे देंगे हम, ठीक है, Tauseef at the rate Gmail dot com और उसके बाद एक पासवर्ड। ठीक है, इसके बाद हम क्या करेंगे, रजिस्टर पर क्लिक कर देंगे। तो जैसे ही देखिए हमने रजिस्टर पर क्लिक किया, एक अलर्ट आ गई, registration सक्सेसफुल। तो यहाँ पर एक काम करते हैं, डेटाबेस को देख लेते हैं। यहाँ पे जैसे ही हम रिफ्रेश करेंगे तो देखिए एक रो आ गई है, full name, password, email, user name सब कुछ आ गया। पासवर्ड अभी इनक्रिप्ट नहीं है, इसको हम बाद में भी करेंगे। ठीक है, अब एक काम करते हैं, एक और एंट्री करते हैं जिसमें जो यूज़र नेम होगा वो हम सेम रखेंगे। ठीक है, देखिए यहाँ पे जो यूज़र नेम है यहाँ पे भी सेम रखा है, तौसीफ वन टू थ्री। ठीक है, यहाँ पे ईमेल हम चेंज कर देते हैं। तो इसका मतलब ये है कि अब यूज़र नेम सेम है तो ये वाली जो एंट्री है इस फॉर्म की ये नहीं होनी चाहिए। ठीक है, तो रजिस्टर पर जैसे ही क्लिक किया हमने तो देखिए एक अलर्ट मिला। ठीक है, यूज़र नेम ऑलरेडी टेकन। ठीक है, और कौन सा यूज़र नेम पहले से टेकन है वो भी लिख कर आ रहा है। ठीक है, तो ये वाली एंट्री डेटाबेस में नहीं हुई होगी। अब यहाँ पर एक और बार यूज़र को रजिस्टर करा लेते हैं। ठीक है, हमने यहाँ पे इस बार यूज़र नेम अलग दिया है और ईमेल भी यूनिक दिया है। तो जो पुराना वाला यूज़र जो भी अभी हमने रजिस्टर किया था जिसमें हमें एक अलर्ट मिली थी कि यूज़र नेम ऑलरेडी टेकन, तो देखिए उसकी एंट्री नहीं हुई यहाँ पे। ठीक है, उसके अलावा यहाँ पे देखिए हमने सब कुछ यूनिक दिया इस बार, तो इस बार registration सक्सेसफुल हो गया। ठीक है, तो यहाँ पर हमारे पास दो यूज़र रजिस्टर हो गए हैं। अब मान लेते हैं कि ऐसा सिनेरियो है कि यूज़र नेम और ईमेल दोनों पहले से रजिस्टर्ड है। ठीक है, मान लेते हैं, तो यहाँ पे होगा क्या, दोनों के लिए अलर्ट नहीं मिलेगी। देखिए एक को हम यूज़र नेम को यहाँ से उठा लेते हैं और ईमेल को यहाँ से, ठीक है, इसको हम यहाँ पे लिख देंगे फॉर्म में। तो होगा क्या कि जब ये फॉर्म सबमिट होगा तो जो हमारी क्वेरी चलेगी, तो क्वेरी में जो पहली रो डेटाबेस के अकॉर्डिंग जो भी पहले फेच होगा उसके लिए अलर्ट मिलेगी। अगर यूज़र नेम मैच कर गया पहले तो यूज़र नेम के लिए अलर्ट मिल जाएगी, अगर ईमेल मैच कर गया तो ईमेल के लिए अलर्ट मिल जाएगी। ठीक है, तो कोई कंपलसरी या कोई फिक्स नहीं है कि पहले वाले के लिए ये एरर मिलेगी या दूसरे वाले के लिए। तो देखिए यहाँ पे यूज़र नेम को लेकर हमें एरर मिल गई। ठीक है, अब एक काम करते हैं, एक और एंट्री करते हैं जिसमें हम ईमेल को जो है सेम रखेंगे। तो देखिए यहाँ पर अलर्ट मिल रहा है ईमेल ऑलरेडी रजिस्टर्ड। ठीक है, और डेटाबेस में एंट्री नहीं हुई। तो ये हमारा जो registration form था वो कंप्लीट हो गया है, अगर हम पासवर्ड इंक्रिप्शन को छोड़ दें तो। ठीक, अब हम आगे बढ़ते हैं login पोर्शन की ओर। ठीक है, पासवर्ड इंक्रिप्शन हम मिड में ही दिखाएंगे login के। अब यहाँ पर हम कोडिंग पे आएंगे और इसको क्या कर देते हैं, कोलैप्स कर देते हैं, ऊपर एक कमेंट डाल देते हैं कि ये फॉर registration के लिए है। ठीक है, और इसके ऊपर एक और कमेंट डाल देते हैं फॉर login. ठीक है, तो login के लिए जो कोडिंग है वो ये है। तो अब login बटन के क्लिक के लिए हम एक इफ स्टेटमेंट लगाएंगे। यहाँ पर हमने कहा if is set dollar underscore post login. ठीक है, यानी कि login नाम का इंडेक्स अगर पोस्ट मेथड से आ रहा है तो यानी कि login नाम का बटन क्लिक हुआ होगा। ठीक है, तो उसमें दो चीज़ें हमें फेच करानी है, एक हो गया ईमेल अंडरस्कोर यूजर नेम नाम का इंडेक्स मिलेगा हमें और एक पासवर्ड नाम का इंडेक्स मिलेगा। देखिए यहाँ पे जो क्वेरी है वो थोड़ी सी डिफरेंट होने वाली है, क्योंकि जो यूज़र है ना हमारा वो एक ही इनपुट फील्ड में या तो ईमेल दे सकता है या तो यूज़र नेम। तो जो यूज़र का जो भी इनपुट होगा login फॉर्म में, ठीक है, ईमेल हो चाहे यूज़र नेम, तो हमें उसकी जो वैल्यू है उसको दोनों कॉलम से मैच कराना पड़ेगा। ईमेल वाली कॉलम से भी मैच कराना पड़ेगा डेटाबेस के और यूज़र नेम वाली कॉलम से भी मैच कराना पड़ेगा। ठीक है, तो एक वैल्यू जो आ रही है हमारी, वो अगर ईमेल नाम के कॉलम में किसी भी रो में मिल जाएगी या यूज़र नेम के कॉलम में किसी भी रो में मिल जाती है तो उस डेटा को या उस पूरी रो को फेच कर लो, ठीक है। तो देखिए यहाँ पे इसीलिए हमने लिखा है कि select asterisk from registered user, select कर लो सभी रोज को रजिस्टर्ड यूजर में, जिसमें वेयर, वेयर यानी कि जहाँ email equals to dollar underscore post का ईमेल अंडरस्कोर यूजर नेम वाला इंडेक्स, ठीक है। ये जो हमारा इंडेक्स होगा, इनपुट फील्ड जो हमारी है ना, जिसमें हम ईमेल या यूजर नेम दे सकते हैं, उसको मैच कराएंगे ईमेल वाली पूरी कॉलम में से, ठीक है। या फिर अगर ईमेल नहीं होगा तो हो सकता है यूजर ने जो है यूजर नेम दे दिया हो अपना, ठीक है, तो उससे भी मैच कराओ। तो दोनों में से किसी भी एक से मैच कर जाएगी तो उस पूरी रो को सेलेक्ट कर लेना, ठीक है। तो अब हमें बस इस क्वेरी को फायर करना है, ठीक है। तो उसके लिए हम एक फंक्शन यूज करते हैं MySQL underscore query function, ठीक है, जिसमें सबसे पहले हम कनेक्शन पास करते हैं और उसके बाद हम पास करते हैं क्वेरी, ठीक है। तो क्वेरी हमारी क्वेरी नाम के वेरिएबल में है और इसका जो आउटपुट है वो हम चाहते हैं एक वेरिएबल में स्टोर हो जाए जिसका नाम है डॉलर रिजल्ट, ठीक है। तो अब दो सिनेरियो हो सकता है, रिजल्ट की वैल्यू ट्रू भी हो सकती है, फॉल्स भी हो सकती है, यानी कि क्वेरी चल भी सकती है और नहीं भी चल सकती, जैसे हमने रजिस्टर में किया था। तो यहाँ पे इफ और एक एल्स, अगर क्वेरी नहीं चलती है तो यहाँ पर हम एक और अलर्ट दिखा देंगे। अलर्ट में यही सेम स्क्रिप्ट को हम ऊपर एको कराने वाले हैं, ठीक है, कि क्वेरी कैन नॉट रन। तो इससे क्या होगा कि अगर पहली क्वेरी हमारी नहीं चल पाई तो हमें अलर्ट तुरंत मिल जाएगा, ठीक है। अगर इफ की वैल्यू ट्रू हुई यानी कि क्वेरी चल गई, ठीक है, तो हमें ये भी तो चेक करना है ना कि नंबर ऑफ रोज कितनी फेच हुई, कि कोई यूजर सेलेक्ट हुआ भी या नहीं। क्वेरी सक्सेसफुली तो चल गई लेकिन नंबर ऑफ रोज कितनी फेच हुई। अगर एक यूजर सेलेक्टेड है तो इसका मतलब क्या है कि उसको लॉगिन कराना है हमें। तो यहाँ पर हम फंक्शन लगा देंगे MySQL नम रोज, इसमें पास किया हमने डॉलर रिजल्ट यानी कि जिसमें हमने क्वेरी स्टोर कराई थी, अगर वो इक्वल्स टू वन है, ठीक है, यानी कि एक यूजर सेलेक्ट हुआ है तो, ठीक है, तो इफ एग्जीक्यूट कर दो वरना एल्स एग्जीक्यूट कर दो। अगर एल्स एग्जीक्यूट होगा यानी कि कोई भी यूजर नेम या ईमेल मैच ही नहीं किया डेटाबेस में जो भी हमने लॉगिन फॉर्म में दिया था उससे, इसका मतलब ये है कि आपने इनकरेक्ट ईमेल या यूजर नेम एंटर किया है। हम चीजों को फिर से रिपीट कर रहे हैं कि अगर क्वेरी चलने के बाद number of rows equals to one यानी कि एक रो सेलेक्ट हुई है तो इसका मतलब एक यूजर सेलेक्टेड है, उसको लॉगिन कराना है। अगर एक भी यूजर सेलेक्टेड नहीं हुआ तो एल्स में आ जाएंगे हम, ठीक है, यानी कि नंबर ऑफ रोज अगर हमें सेलेक्टेड वन नहीं है, ठीक है, एक यूजर सेलेक्ट नहीं हुआ तो इसका मतलब क्या है कि आपने यूजर नेम या ईमेल गलत दिया है। तो यहाँ पर हम अलर्ट दिखा देंगे सिंपल सी, ठीक है, कि ईमेल और यूजर नेम नॉट रजिस्टर्ड, ठीक है, इस तरीके से। और वापस चले जाएंगे हम इंडेक्स डॉट PHP पे। आई होप ये चीज़ अब क्लियर हो गई होगी। अब देखिए, मान लीजिए कि एक यूजर सेलेक्ट हो गया है तो क्या करें, उसका जो सारा डेटा है उसको हम क्या करेंगे, फेच करा लेंगे, ठीक है। तो इसके लिए हम यूज करेंगे MySQL fetch assoc function. तो एसोसिएटिव एरे के फॉर्म में हम उस सारे डेटा को फेच करा लेंगे जो कि डॉलर रिजल्ट वाली क्वेरी से मिलेगा हमें। अब देखिए यहाँ पर जो पासवर्ड इंक्रिप्शन वाला काम था ना, वो अब हम करने वाले हैं, क्योंकि ठीक है, यूज़र तो मिल गया है, लेकिन पासवर्ड भी तो वेरीफाई करना है ना कि पासवर्ड सेम है जो हमने इनपुट फील्ड में दिया है और जो डेटाबेस में सेव है। ठीक है, तो अब डेटाबेस का जो पासवर्ड होगा उसको हम इनक्रिप्ट करने वाले हैं। ठीक है, तो वापस आ जाएंगे हम ये जो रजिस्टर्ड वाला पोर्शन है इसमें, और इसके अंदर जहाँ पे हमने क्वेरी चलाई थी उसको हम थोड़ा सा मैक्सिमाइज कर लेते हैं। तो यहाँ पर हम करेंगे क्या कि जहाँ पे हमने क्वेरी चलाई है उससे पहले एक वेरिएबल ले लेंगे, जिसमें हम करेंगे क्या कि पासवर्ड को हैश करा के स्टोर कराएंगे, या आप कह लीजिए इनक्रिप्ट करा के स्टोर कराएंगे। तो यहाँ पे एक फंक्शन होता है हमारे पास पासवर्ड अंडरस्कोर हैश। ये फंक्शन क्या करता है कि एक स्ट्रिंग लेता है, या आप कह लीजिए एक पासवर्ड लेगा, ठीक है, जिसे भी आपको हैश बनाना है। तो हमने कहा कि डॉलर अंडरस्कोर पोस्ट से पासवर्ड नाम का जो इंडेक्स होगा, ठीक है, जो भी हम पासवर्ड देंगे registration form में, उसको इनक्रिप्ट कर दो। इसके बाद कॉमा लगाकर हमें एल्गोरिदम लिखना पड़ता है, जो हैशिंग एल्गोरिदम होता है, यानी कि पासवर्ड को किस तरीके का हैश बनाना है या किस तरीके से इनक्रिप्ट करना है। तो ये ब्लोफिश एल्गोरिदम है पासवर्ड को इनक्रिप्ट करने के लिए या उसका हैश बनाने के लिए। तो ब्लोफिश एल्गोरिदम एक अच्छा एल्गोरिदम होता है, इसको बाईपास करना या इसको डिकोड करना बहुत मुश्किल होता है हैकर्स के लिए, तो इसको यूज़ करना बहुत अच्छा ऑप्शन होता है। तो यहाँ पर हम जो पासवर्ड को डायरेक्टली स्टोर करा रहे थे उसके बजाय इस वेरिएबल को स्टोर करा देंगे डेटाबेस में। ठीक है, तो डॉलर पासवर्ड को हमने अब पास कर दिया है क्वेरी में। तो अब अगर हम registration करेंगे तो देखिए क्या होगा। अब हम इस कोडिंग को कर देते हैं कोलैप्स। ठीक है, तो registration वाला जो पोर्शन था हमारा वो पूरा कंप्लीट हो गया। यहाँ पर फुल नेम हमने दे दिया TJ मान लीजिए, इसके बाद यूजर नेम हम दे देंगे TJ one two three four। ठीक, यहाँ पे एक यूनिक ईमेल दे देते हैं हम, और इसके बाद जो मेन है हमारा पासवर्ड। ठीक है, सब कुछ वैसे ही स्टोर होगा, बस पासवर्ड ये जो वन टू थ्री है वो इनक्रिप्ट हो जाएगा इस बार, या हैश हो जाएगा। तो registration सक्सेसफुल। डेटाबेस में देखिए एक और एंट्री हुई। ठीक है, यहाँ पे देखिए पासवर्ड कितना ही अलग दिख रहा है। ठीक है, यही है ना full name TJ, user name TJ one two three four. Password ये हमारा इनक्रिप्टेड फॉर्म में स्टोर हुआ है, बिल्कुल अजीबो गरीब दिख रहा है, कुछ समझ में नहीं आ रहा। ठीक है, अब जो एडमिन होगा वो भी नहीं समझ पाएगा कि पासवर्ड क्या है। ठीक है, तो इसको हैक करना या इसको जो है डिक्रिप्ट करना बहुत मुश्किल होता है। ये जो पासवर्ड है हमारा ब्लोफिश एल्गोरिदम से जो इनक्रिप्ट हुआ है ये 60 डिजिट का होता है या 60 कैरेक्टर्स का होता है। ठीक है, हमने बाकी यूजर्स को इसलिए हटा दिया है क्योंकि उनका कोई काम नहीं था अब हमें। तो अब सिर्फ वही यूजर्स रहेंगे जिनका डेटा इनक्रिप्टेड फॉर्म में स्टोर होगा। तो अब हम login स्क्रिप्ट पर वापस आते हैं। तो यहाँ पर हमने जब सारा डेटा फेच करा लिया है तो हमें क्या करना है, पासवर्ड को मैच कराना है। जो यूजर ने दिया है इनपुट फील्ड में login फॉर्म के, उसको मैच कराना है डेटाबेस वाले से। तो डेटाबेस वाला तो अब इनक्रिप्टेड फॉर्म में स्टोर है, उसको कैसे मैच कराएंगे? ठीक है, दोनों की वैल्यूज तो अलग अलग है। तो उसके लिए जो हैश्ड पासवर्ड होते हैं ना, उनके लिए एक पासवर्ड वेरीफाई नाम का फंक्शन होता है। तो जो पासवर्ड वेरीफाई वाला फंक्शन होता है उसमें हम सबसे पहले पास करते हैं अपने पासवर्ड को जो नॉन इनक्रिप्टेड होता है, ठीक है, जो सिंपल स्ट्रिंग में होता है। ठीक है, तो डॉलर पोस्ट पासवर्ड वाले इंडेक्स को हमने पास कर दिया, और इसके बाद हम पास करते हैं अपने हैश को, यानी कि जो हैश हो गया है, इनक्रिप्ट होकर स्टोर हुआ है, उसको पास कर दो। तो ये दोनों मैच हो जाएंगे इस फंक्शन की हेल्प से। ठीक है, डायरेक्टली आप मैच नहीं करा सकते और कोई ऑप्शन नहीं है, सिर्फ यही फंक्शन एक ऑप्शन है।
ठीक है, तो अब यहाँ पे होगा क्या कि पासवर्ड वेरीफाई वाला फंक्शन जब एग्जीक्यूट होगा तो ये चेक करेगा कि दोनों चीज़ें, यानी कि जो हमारा पासवर्ड जो हमने दिया है नॉन इनक्रिप्टेड वाला और जो हैश हम पास कर रहे हैं, ठीक है, हैश वाला जो पासवर्ड है हमारा जो हैश के फॉर्म में स्टोर हुआ है, वो दोनों अगर मैच कर जाएंगे, वेरीफाई हो जाते हैं, ठीक है, तो इफ एग्जीक्यूट हो जाएगा, वरना इनकरेक्ट पासवर्ड होगा, यानी कि पासवर्ड मैच नहीं किया, एल्स पे आ जाएंगे हम, ठीक है। तो अगर इनकरेक्ट पासवर्ड होगा तो एल्स एग्जीक्यूट हो जाएगा और करेक्ट पासवर्ड होगा तो इफ, ठीक है। तो अगर पासवर्ड वेरीफाई वाला मान लीजिए फंक्शन फॉल्स एग्जीक्यूट करता है, यानी कि इफ वाला ब्लॉक ट्रू नहीं होता है, तो एल्स में हम एक काम करते हैं, एक अलर्ट दिखा देते हैं। तो अलर्ट हम यहाँ पे सेम यूज़ करेंगे, ठीक है, इसका बस कंटेंट बदल देंगे, ठीक है, यहाँ पे हम लिख देंगे इनकरेक्ट पासवर्ड। और अगर पासवर्ड सही होता है तो इफ वाला ब्लॉक एग्जीक्यूट होगा। तो इफ वाले में अभी हम चाहते हैं बस एको करा दो राइट, ठीक है, और उसके अलावा हमें वापस मत भेजो, बस हमें इसी पेज पे रहने दो, ठीक है। इससे हमें पता तो चल जाएगा ना कि हाँ जो है हमने पासवर्ड सही डाला है या नहीं डाला। तो अब एक काम करते हैं, यहाँ पर सेम यूज़र नेम को हम यूज़ करने वाले हैं और इसका पासवर्ड तो हमें याद है वन टू थ्री, तो इसको लॉगिन कर लेते हैं, ठीक है। तो एक काम करते हैं, एक बार इनकरेक्ट पासवर्ड दे देते हैं, कुछ भी ऐसे ही हमने दे दिया, ठीक है, one two three four five six. Login किया तो इनकरेक्ट पासवर्ड अलर्ट, यानी कि ये वाला सही काम कर रहा। अब सही पासवर्ड देकर देखते हैं, ठीक है, तो यूज़र नेम पेस्ट कर देते हैं, उसके बाद वन टू थ्री। इस बार हमने जब सही पासवर्ड दिया तो देखिए राइट लिख कर आ रहा, ठीक है, और हम थे login underscore register dot P H P पे, ठीक है। तो ये वाला एको को अब हमें हटाना है, ठीक है। अब हमें क्या करना है, इस पर अब काम करना है कि लॉगिन होने पर किस तरीके से हमें पता चलेगा कि यूज़र लॉगिन हुआ है कि नहीं हुआ है, ठीक है। तो इस काम के लिए हम सेशन यूज़ करने वाले हैं। अगर आपको ये नहीं पता कि सेशन क्या होता है तो बस फिलहाल के लिए आप ये समझ लीजिए कि सेशन की हेल्प से हम एक वेरिएबल को मल्टीपल पेजेस पे, मल्टीपल PHP फाइल पर एक्सेस कर सकते हैं बिना उसको इंक्लूड कराए। बस हमें क्या करना होगा, ये जो सेशन स्टार्ट वाला फंक्शन है ना, उसको स्टार्ट करना होगा या उसको लिखना होगा, ठीक है। अभी देखिए इसका यूज़ अभी आपको क्लियर हो जाएगा जब हम इसको यूज़ करेंगे। यहाँ पे देखिए अब हम ग्लोबल अंडरस्कोर सेशन नाम के वेरिएबल को हम यूज़ कर सकते हैं और इसके अंदर हमने कहा जब यूज़र नेम और पासवर्ड दोनों वेरीफाई हो जाए तो एक सेशन में इंडेक्स डाल दो लॉग्ड इन, ठीक है, और इसकी वैल्यू कर दो ट्रू, ठीक है, यानी कि यूज़र एक लॉग्ड इन हो गया है। और उसके अलावा एक और इंडेक्स सेट करो यूज़र नेम नाम का, जिसमें यूज़र का यूज़र नेम स्टोर करा लो, ठीक है, जो डेटाबेस से तुमने यूज़र नेम फैच किया है उसको ला के इस सेशन वेरिएबल में स्टोर करा लो। तो अब इस वैल्यू को देखिएगा अभी हम आगे कैसे यूज़ करेंगे, ठीक है, इंडेक्स डॉट PHP में। उसके बाद यहाँ पर हमने हेडर फंक्शन को कॉल किया है लोकेशन चेंज करने के लिए। यहाँ पर हम JavaScript नहीं यूज़ कर रहे हैं, अपना अपना मन है, ठीक है, तो मुझे नहीं यूज़ करना। तो हेडर फंक्शन की हेल्प से हम वापस चले जाएंगे इंडेक्स डॉट PHP पे, ठीक है। तो सेशन सेट हो जाएगा, ये दो इंडेक्स सेट हो जाएंगे और वापस हम पहुंच जाएंगे इंडेक्स डॉट PHP पे। तो इतना करने के बाद हम एक काम करते हैं, आपको पहले आउटपुट दिखाते हैं और उसके बाद सेशन को फर्दर आगे कैसे यूज करना है वो समझाते हैं। तो यूजर नेम सेम हमने दे दिया T J one two three four, password one two three था। तो देखिए लॉगिन करने के बाद हमें कोई भी चेंजेस नहीं दिख रहे हैं। तो ये जो सेशन था इसको यूज करने का फायदा क्या हुआ, हमने यूज ही क्या किया, इससे हमें बेनिफिट क्या मिला।
है ना। तो देखिए सेशन क्या करता है, जैसा कि अभी हमने बताया, सेशन की हेल्प से हम एक वेरिएबल को मल्टीपल पेजेस पे एक्सेस कर सकते हैं। बस हमें एक फंक्शन लिखना होगा सेशन स्टार्ट, ठीक है। तो जो इंडेक्सेस हमने सेट किए हैं ना सेशन में लॉग्ड इन नाम का और जो यूज़र नेम नाम का, तो उसको हम किसी भी जगह पे PHP के फाइल में हम फेच कर सकते हैं, ठीक है, उसको यूटिलाइज कर सकते हैं। उसके अलावा सेशन का काम बस ये होता है कि सेशन सर्वर पे आए किसी यूज़र को यूनिकली आइडेंटिफाई करता है, ठीक है, कि एक फला यूज़र आया है, उसने लॉगिन किया है, ठीक है, सर्वर पर आपके। तो बस इतना सा ये कंसेप्ट होता है। अब हम आगे बढ़ते हैं। PHP स्क्रिप्ट को यहाँ पर हमने ओपन किया नीचे, ठीक है, हमने एक इफ कंडीशन दी, हमने कहा इफ इज सेट, सेट है डॉलर अंडरस्कोर सेशन में लॉग्ड इन नाम का कोई इंडेक्स, ठीक है, हमने लॉग्ड इन नाम का एक इंडेक्स सेट किया था लॉगिन अंडरस्कोर रजिस्टर वाली PHP फाइल पर, ठीक है, जब User Login कर जाएगा तो एक इंडेक्स सेट किया था। यहाँ पर हमने PHP का एक्सटेंशन ऑन कर लिया है जिससे हमें PHP से रिलेटेड सजेशंस मिले, ठीक है। तो यहाँ पर हमने कहा इस इफ ब्लॉक को एग्जीक्यूट कर देना अगर डॉलर अंडरस्कोर सेशन में लॉग्ड इन नाम का कोई इंडेक्स होगा, ठीक है। ऊपर हम सेशन को स्टार्ट कर लेते हैं जिससे हम सेशन वेरिएबल को यूज़ कर सकें, ठीक है। तो सेशन स्टार्ट नहीं करेंगे तो सेशन वेरिएबल को हम यूज़ नहीं कर पाएंगे, ठीक। तो अगर लॉग्ड इन है यूज़र तो यहाँ पर एक काम करो, कुछ एको करा दो, ठीक है, जैसे वेलकम टू दिस website, उसके बाद आगे यूज़र नेम दे देंगे हम, ठीक है, इस तरीके से। तो यहाँ पे यूज़र नेम को प्रिंट करने के लिए हम डॉलर अंडरस्कोर सेशन, यहाँ पे देखिए एक इंडेक्स हमने सेट किया था ना यूज़र नेम नाम का, तो बस सिंपली यहाँ पे लिख देंगे। तो इतना लिखने के बाद क्या होगा, यूज़र नेम जो हमने स्टोर किया था दूसरे पेज में वो यहाँ पर एको हो जाएगा। और उसके अलावा यहाँ पर हम थोड़ी सी स्टाइलिंग दे दे रहे हैं, टेक्स्ट अलाइन सेंटर कर देते हैं और मार्जिन टॉप थोड़ी सी बढ़ा देते हैं, जिससे जो एकदम हमारा जो टेक्स्ट होगा ये एकदम ऊपर ना दिखे, थोड़ा सा नीचे आ जाए। और देखिए जैसे ही यहाँ पर हमने पेज को रिफ्रेश किया तो यहाँ पर लिख के आ रहा है T J one two three four, जो कि हमारा यूजर नेम है, ठीक है। तो इससे क्या होगा कि हमें पता चल जाएगा कि कौन से यूजर ने लॉगिन किया है website को, ठीक है। अब हमें क्या करना है, देखिए ऊपर जो लॉगिन और रजिस्टर बटन दिख रहा है उसको हमें हटाना होगा। जब User Login कर ले सक्सेसफुली तो वो दो बटन का कोई काम ही नहीं, वहां पे हट जाना चाहिए, ठीक है। तो यहाँ पर हम सेशन का ही यूज करेंगे इनको हाइड करने के लिए या शो करने के लिए। लॉगिन और रजिस्टर बटन पे आने से पहले यहाँ पे एक कंडीशन और दे देते हैं। हमने कहा एंड लगा दो, यानी कि दो कंडीशन हम देना चाहते हैं, दोनों ट्रू हो तब इसे एग्जीक्यूट करो। हमने कहा जो लॉग्ड इन नाम का इंडेक्स है वो अगर ट्रू है और सेट भी है, सेट होने का मतलब मौजूद होना, ठीक है, और ट्रू होने का मतलब उसकी वैल्यू असाइन है, ठीक है। अगर ट्रू है और सेट भी है तब इसको एग्जीक्यूट करो, ठीक है, क्योंकि इससे पहले जो हमने लॉगिन और रजिस्टर डॉट PHP थी ना, उसमें हमने क्या किया था, इसकी वैल्यू को ट्रू लिखा था, ठीक है, कि लॉग्ड इन इंडेक्स को ट्रू असाइन कर दो, ठीक है। तो अब हम आगे कंटिन्यू करते हैं। यहाँ पर हेडर के अंदर आ जाएंगे हम, PHP स्क्रिप्ट को लगा रहे हैं नैव बार के बाद ही, ठीक है। और इसी सेम कंडीशन को यहाँ पर हमने फिर से कॉपी पेस्ट कर दिया है। ये जो इफ़ वाला ब्लॉक था उसको बस कॉपी पेस्ट किया है। तो हमने कहा कि अगर यूज़र लॉग्ड इन है तो यहाँ पे एको करा दो, यहाँ पे मान लीजिए अभी के लिए लिख देते हैं हम लॉग्ड इन, ठीक है, यानी कि अगर User Login कर चुका है तो प्रिंट करा दो लॉग्ड इन, वरना क्या करो एको कराओ। क्या एको कराना है, इस पूरे बटन को, ठीक है, ये जो पूरी डिव थी हमारी इस पूरे को ही हम एको करा देंगे, ठीक है। तो यहाँ पर इसको हमने पूरे PHP स्क्रिप्ट के अंदर रख दिया। तो हमने कहा कि अगर यूज़र लॉग्ड इन नहीं है तो एल्स में आएगा, ठीक है, इफ़ वाली कंडीशन फॉल्स हो जाएगी, एल्स में आएंगे। जब एल्स में आएंगे तो ये जो बटन है ना, ये जो पूरी डिव है, ये पूरी एको हो जाएगी। जब हम डबल कोट्स के अंदर यूज़ करते हैं किसी स्ट्रिंग को, ठीक है, तो उसके अंदर हमें सिर्फ सिंगल कोट यूज़ करना है। किसी भी डबल कोट के अंदर हम डबल कोट्स को दो बार यूज़ नहीं कर सकते हैं। तो यहाँ पे जितने भी डबल कोट्स हैं उनको हटाकर हम सिंगल से रिप्लेस कर दे रहे हैं। तो आई होप ये चीज़ समझ में आ गई होगी आपको कि अगर यूज़र लॉग्ड इन है तो एको करा दो लॉग्ड इन, वरना एको करा दो क्या, ये दोनों बटन, या आप कह सकते हैं ये पूरी डिव। अब हम आएंगे अपने लेआउट पर, इसको करेंगे रिफ्रेश। तो देखिए यहाँ पर लिख के आ रहा है लॉग्ड इन, इसका मतलब User Login कर चुका है। अगर लॉगिन नहीं किया होता, सेशन की वैल्यू सेट नहीं होती, तो इसका मतलब क्या होता, ये बटन्स दिखते हैं हमें, ठीक है। अब लॉगिन हो चुका है तो इस वजह से हमें बटन नहीं दिख रहे हैं। अब हम चाहते हैं यहाँ पे लॉग्ड इन के बजाय अपना यूजर नेम दिखाना, ठीक है। जो भी User Login करेगा उसका यूजर नेम दिखना चाहिए और उसके बगल में एक लॉग आउट लिंक होना चाहिए, जिस पे क्लिक करेगा वो तो वो लॉग आउट कर सके, ठीक है। तो यहाँ पर हमने एक एंकर टैग ले लिया है जिसके एच आर ई एफ में हम एक PHP स्क्रिप्ट देने वाले हैं जिसका नाम होगा लॉग आउट डॉट PHP। इसको अभी हमने क्रिएट नहीं किया है, अभी आगे क्रिएट करेंगे। तो देखिए हमने लेआउट को रिफ्रेश किया तो यहाँ पे कुछ इस तरीके से दिख रहा है, यूज़र नेम भी आ गया है और लॉग आउट वाला लिंक भी आ गया है, लेकिन थोड़ा दूर दूर पे थे, ठीक है। तो इसको सही करने के लिए हम करेंगे क्या कि इन दोनों को एक डिव में डाल देते हैं, ठीक है। तो यहाँ पे एक डिव ले लेंगे हम, डिव जिसकी क्लास हो जाएगी यूज़र, ठीक है। इस डिव के अंदर हम क्या करेंगे, इन दोनों को रख देंगे। अब हम चलते हैं लेआउट पर, इसको किया रिफ्रेश तो देखिए ये ठीक हो गया। तो अब दो काम बचा है, पहला है लॉगआउट बटन की फंक्शनैलिटी को इंप्लीमेंट करना, यानी कि ये जो लिंक दिया है ना लॉगआउट वाला, इसकी फंक्शनैलिटी को इंप्लीमेंट करना। तो एक हमें पेज चाहिए लॉगआउट डॉट PHP नाम का, ठीक है। ये बहुत सिंपल से इसमें कोड्स लिखने हैं, हमें ज़्यादा नहीं लिखना है। तो पहले हम एक काम करते हैं, स्टाइलिंग अप्लाई कर लेते हैं, ठीक है। ये जो डिव डॉट यूज़र है इस पर तो हम टारगेट करेंगे डिव डॉट यूज़र को, और इसका सबसे पहले हम कलर चेंज कर देंगे। इसके बाद बैकग्राउंड कलर हम चेंज कर देते हैं। यहाँ पर हम हेक्साडेसिमल कोड्स यूज़ कर रहे हैं। उसके अलावा इसमें हम पैडिंग वगैरह अप्लाई कर देंगे, जिससे ये जो टेक्स्ट लिखा रहेगा और जो बॉर्डर रहेगा इसका, इनके बीच में स्पेसेस आ जाएंगे ढेर सारी, ठीक है। बॉर्डर को थोड़ा सा कर्व करने के लिए हम बॉर्डर रेडियस यूज कर रहे हैं। उसके अलावा फॉन्ट को थोड़ा सा मोटा करने के लिए हम फॉन्ट वेट यूज कर रहे हैं। और उसके अलावा हमने कहा कि डिव डॉट यूजर के अंदर जो एंकर टैग है इसका कलर बदल दो। अब हम चलते हैं अपने लेआउट की ओर, इसको करते हैं रिफ्रेश। तो देखिए यूजर नेम और जो एंकर लिंक था हमारा वो इस तरीके से दिख रहा है। तो अब लास्ट काम बचा लॉग आउट बटन की फंक्शनैलिटी। बटन कह लें या एंकर लिंक कह लें, आप कुछ भी कह सकते हैं, ठीक है। फिलहाल के लिए एक लिंक ही है, यहाँ पर हमने बटन नहीं यूज किया है। अब हम आ जाते हैं अपने वीएस कोड पर। हमने ओपन कर ली है लॉग आउट डॉट PHP वाली फाइल।
यहाँ पर हमें सिंपली बस PHP कोड को लिखना है एक, ठीक है। यहाँ पर हम सेशन को स्टार्ट करेंगे, इसके बाद एक फंक्शन को कॉल करेंगे सेशन अनसेट। ये क्या करेगा, जितने भी सेशन हमने सेट किए होंगे PHP में, ठीक है, उनकी वैल्यूज़ को हटा देगा या उनको अनसेट कर देगा, ठीक है। इसके बाद हम चाहते हैं उनकी वैल्यूज़ को हटाने के बाद उन्हें रिमूव भी कर दो, ठीक है। सेशन डिस्ट्रॉय फंक्शन क्या करता है, जितने भी सेशन के इंडेक्सेस आपने बनाए हैं उनको रिमूव कर देगा, उनको हमेशा के लिए मिटा देगा, ठीक है। तो पहले हमने अनसेट किया और उसके बाद डिस्ट्रॉय, और लास्ट में हमने हेडर फंक्शन को कॉल किया है कि हमें वापस इस पेज से कहाँ भेज दो, इंडेक्स डॉट PHP में। तो अब यहाँ पर हम आएंगे, अपने लेआउट को करेंगे रिफ्रेश और उसके बाद लॉगआउट बटन पे क्लिक करेंगे। तो देखिए यहाँ पर हमारा जो बटन है वो वापस आ गया और नीचे जो टेक्स्ट लिखा था वो भी चला गया, ठीक है। इसका मतलब हम लॉग आउट कर गए हैं, हमारा जो भी सेशन वगैरह था वो रिमूव हो गया है। अब देखिए यहाँ पे एक दिक्कत आ रही है कि बटन पे जब हम क्लिक कर रहे हैं, चाहे login हो चाहे रजिस्टर, वो दोनों अपना पॉपअप नहीं दिखा रहे हैं, ठीक है। तो दिक्कत असल में एको स्टेटमेंट की वजह से आ रही है। इसको हम राइट क्लिक करके इंस्पेक्ट करते हैं। ये जो दिक्कत आ रही है ये अक्सर जो बिगिनर्स होते हैं उनको बहुत फ्रस्ट्रेट करती है, ठीक है। तो यहाँ पर हम आपको दिखा देते हैं इसको सॉल्व कैसे करना है और दिक्कत आ क्या रही है। तो अगर आप ध्यान दें यहाँ पे जो ऑन क्लिक इवेंट है ना, इसमें डबल कोट सही से ना ओपन है ना क्लोज है, ठीक है। चलिए ओपनिंग मान लेते हैं सही जगह पे हुई है, लेकिन जो क्लोजिंग है वो देखिए गलत जगह पे हुई है। ब्रेसेस के बाद, पॉपअप के ब्रेसेस के बाद ही जस्ट उसको क्लोज कर दिया गया है, ठीक है। तो ये दिक्कत ज़्यादातर इस वजह से आती है जब आप सिंगल कोट के अंदर ढेर सारे सिंगल कोट्स को यूज़ करते हैं और, ठीक है। जैसे यहाँ पे देखिए ऑन क्लिक के अंदर ऑन क्लिक का एक सिंगल कोट में हमने पूरा इवेंट दिया हुआ है, ठीक है। और इसके अंदर फंक्शन है, फंक्शन के अंदर भी सिंगल कोट है, ठीक है। तो ब्राउजर इसको सही से ट्रांसलेट नहीं कर पाता है, इंटरप्रेट नहीं कर पाता है, ठीक है। तो यहाँ पे हमें करना क्या है कि जो ऑन क्लिक वाला सिंगल कोट है उसको हटाकर बैक स्लैश डबल कोट लगा देंगे, ठीक है। तो जो ओपनिंग ऑन क्लिक वाला सिंगल कोट है और जो क्लोजिंग ऑन क्लिक वाला सिंगल कोट है उसको हटाकर हमने क्या लिख दिया, बैक स्लैश डबल कोट, ठीक है। ये एस्केप सीक्वेंस कैरेक्टर होता है, ठीक है। अब देखिए इसका जो लेआउट होगा, अगर इसको रिफ्रेश करेंगे तो देखिए स्ट्रक्चर एकदम सही हो गया, यानी कि अब ये काम करेगा हमारा। तो ये हमारा user login and registration portal complete हो गया है। अब आप इस पे रजिस्टर कर सकते हैं, इसके बाद login कर सकते हैं और लॉग आउट कर सकते हैं। इसमें हमने बहुत सारे फीचर्स को अभी भी कंसिडर नहीं किया है, जैसे कि इसको और ज़्यादा सिक्योर किस तरीके से बना सकते हैं, Email Verification किस तरीके से करा सकते हैं हम, पासवर्ड रीसेट करने का सिस्टम किस तरीके से इसमें दे सकते हैं, registration के टाइम पे बहुत सारी चीज़ें हैं जैसे कि इमेज वगैरह अपलोड करना, ठीक है। तो उस पर एक डेडिकेटेड वीडियो तो है, लेकिन इसमें किस तरीके से इंप्लीमेंट कर सकते हैं हम, ठीक है। तो ऐसे बहुत सारी चीज़ें हैं जो हमें यहाँ पे आगे करनी होंगी, ठीक है। लेकिन ये हम तब करेंगे इन केस अगर आपने कमेंट करके बोला तो।